ब्यावरा नगर के सभी सम्माननिय नागरिक बंदो, मंच परासीन आज इस कारिक्रम में उपस्थित मेरे सहयोगी प्रांथ प्रभारी श्री विवेक भाई श्री प्रांथ प्रभारी श्री दीपेंद्र भाई श्री प्रणपाल जी श्री पुर्शोत्तम जी श्री महेश भाई श्री मती मोना बहन श्री मती सुनिता बहन श्री मुकेश भाई श्री बीके गुपता जी श्री लाखन जी और श्री लोकिन भाई आप सभी का मैं आयोजन आपने किया है मुझे आपसे बात करने का समबाद करने का मौका मिला है भारत देश में पिछले पांच जनवरी 2009 से एक अभ्यान शुरू हुआ है उसका नाम है भारत स्वाभिमान ये अभ्यान को शुरू हुए लगबग 6 महिने हुए है इस अभ्यान के अध्यक्ष है परंपूजनिय स्वामी रामदेव जी इसके महामंत्री है आचारी श्री बालकरश्ण जी और इसका राष्ट्री सचिव का दायत तो परंपूजनिय स्वामी जी ने मुझे दिया हुआ है सारे देश में इस अभ्यान से 31 राज्यों के प्रांथ प्रभारी इस तर के अधिकारी जुड़े हैं 680 जिलों के जिला प्रभारी इसके साथ जुड़े हैं इसके अलावा मंडल प्रभारी हैं पूरे देश में 2,4,000 योग सिक्षक कारिकरता के रूप में इस अभ्यान से जुड़े हैं जनवरी 2011 तक लगबग 11 लाख योग सिक्षक कारिकरता इसमें जुड़ चौएंगे ऐसा प्रयास चल रहा है अगले वर्ष से परमपुजनी स्वामी जी एक एक जिले का प्रभास करने वाले हैं तो अगले दो वर्षों में लगबग 5 करोड लोग जुड़ेंगे ऐसी हमारी संकल्पना है ये अभ्यान क्यों शुरू हुआ है क्या करना चाहते हैं हम इस अभ्यान के माध्यम से क्या कारिकरना है जरूरत क्या है इस अभ्यान की ऐसे कई प्रशनों का जवाब आपको इस व्याक्यान के माध्यम से मैं देने की कोशश करूँगा हमारे देश की आजादी आए हुए 62 साल हो गए 62 साल की आजादी के बाद इस देश में कुछ गंभीर प्रशन है जो हल नहीं हो पाए है जिनको हल होना चाहिए था आजादी मिलने के तुरंट बाद सबसे बड़ा प्रशन है कि हमारे देश के शहीदों ने जे उस अपना देखा देश की आजादी का और आजादी के बाद के भारत का वैसा भारत नहीं बन पाया हमारे शहीदों का सपना था लेकिन अंग्रेजियत इस देश में ना रहे मात्मा गांदी जो आजादी के अंदोलन के सबसे बड़े नायक थे इस देश में उनको एक बार पूछा गया कि आजादी के बाद भारत के बारे में आप क्या सोचते हैं तो गांदी जी ने कहा कि मैं ऐसा मानता हूँ कि अंग्रेज चाहें तो भारत के मेहमान बन के रह सकते हैं लेकिन अंग्रेजों की जो ब्यवस्था है अंग्रेजों की जो सिक्षा है अंग्रेजों की जो नीतियां है अंग्रेजों के जो कानून है अंग्रेजों की जो भाशा है अंग्रेजी ये सब हमें खतम करनी है और इसी को गांदी जी ने अंग्रेजियत कहा था और उन्होंने कहा कि ये इसलिए खतम करनी है कि भारत के शहीदों ने जो शहादत दी है जो कुर्बानी दी है वो इसी उद्देश के लिए दी है आप जानते हैं कि इस देश की आज़ादी के लिए साथ लाख बत्तीस हजार साथ सो असी लोग शहीद हुएं दुनिया में किसी भी देश की आज़ादी के लिए इतने लोग शहीद नहीं हुए जो भारत में हुए और ये साथ लाग बत्तिस जार साथ सो अस्सी शहीद वो है जिनको अंग्रेजों ने फांसी के फंदे पे लटका दिया था जैसे तात्या टोपे, नाना सहाब पेश्वा, नाना फड़न्वीस, वासुदेव वलवंद फड़के, चाफिकर बंधू, शहीद आजम भगत सींग, सुखदेव, राजगुरू ऐसे साथ लाख बत्तीस हजार, साथ सो असी करांतिकारियों को अंग्रेजों ने फांसी पे लटका दिया था उनकी शहादत के बाद ये देश आज़ाद हुआ है, बहुत कीमती है इस देश की आज़ादी इसके अलावा, ऐसे बहुत सारे शहीद हैं, जिनको अंग्रेजों ने गोलियों से मार दिया अंग्रेजों की पुलिस फाइरिंग करती थी, और भारत के सैक्डों शहीद गोलियों से मारे जाते थी आपको याद है, एक बार इस देश में एक बहुत बड़ा हत्या कांड हुआ था, जलियाँ वाला भाग में सन उन्नीस सो उन्नीस में तेरे अपरेल को अमरत्सर के जलियाँ वाला भाग में अंग्रेजों की पुलिस ने अंधाधुन्द गोलियां चलाई थी 1800 से जादा राउंड गोलियां चली थी, 1832 राउंड गोलियां चलाई गई थी और उसमें 3000 भारतवासी शहीद हो गए थी और हजारों भारतवासी उस दुरगटा में विकलांग हो गए थे ऐसे हत्याकांड अंग्रेजों के जमाने में बहुत हुए एक ही बार में तीन हजार लोग शहीद हुए कहीं एक ही बार में दो हजार डिड़ हजार ऐसे जो हत्याकांड अंग्रेजों ने किये इसके अलावा अंग्रेजों ने बरबरता से हमारे करांतिकारियों को लाठियों से मारा पीटा और कई क्रांगतिकारी उसमें शहीद हुए लाठियां खाकर जैसे लाला लाजपत्राए पंजाब के एक बड़े मेता थे एक अंग्रेज पुलिस अधिकारी सांडर्स ने उनको सिर पर इतनी लाठियां मारी कि उनको ब्रेन हेमरेज हो गया और उनकी म्रत्य होई तो अंग्रेजों की पुलिस ने लाठियां मारी अंग्रेजों की पुलिस ने गोलियां चलाई अंग्रेजों की सेना में कई बार ऐसा होता था कि भारतिये क्रांगतिकारीयों को तोप के मुह से बांध देते थे और गोला लगाकर उनके शरीर के एक एक चितरे को उड़ा देते थे जिन करांतिकारियों को तोप के मुह से बांदा गया जिन करांतिकारियों को गोलियों से मारा गया जिन करांतिकारियों को लाठियों से अंग्रेजों ने खतम किया ऐसे क्रांतिकारियों की संख्या साड़े चार करोड है दुनिया के किसी देश के इतिहास में इतनी बड़ी संख्या में लोग शहीद नहीं हो जो भारत में हो कई बार अंग्रेज क्या किया करते थे भारत के किसी गाउं में जो क्रांतिकारियों का गड़ होता था जैसे अभी मेरे व्याक्यान के पूर्व आप सुन रहे थे नरसिंगड़ ऐसे बहुत इस्थान थे भारत में, बिठूर, कानपूर के पास, आपके इलाके में नरसिंगड़, उधर हमारे उत्तर भारत में, बरेली, शहजापूर, जैसे केंडर, बैरकपूर, कलकत्था के आस पास तो ऐसे कई स्थान थे जहां करांतिकारियों क्या आफिस होता था आंदोलन के लोग होते थे करांतिकारियों की संख्या जिस गाओं में जादा होती थी तो अंग्रेजों की सरकार क्या किया करती थी उस गाओं को चारो तरफ से घेर कर खाने पीने की वस्तुमें वहां ज भूख से मर जाते थे अंग्रेजों ने कई बार भारत देश में ऐसे हालात पैदा किये कि लाखों लोग भूख से मर गए अठारे बार इस देश में अंग्रेजों ने ऐसी इस्थिती पैदा की कि लाखों लोग भूख से मरे तो अंग्रेजों की नीतियों के कारण जो भूख से मरे अंग्रेजों की पुलिस के अत्याचार से जो मरे ऐसे करांतिकारियों की संख्या मैंने बताया साड़े चार करोड है और ये साड़े चार करोड उस समय की संख्या है जब भारत की आबादी बीस बाइस करोड के आसपास हुआ करती थी माने देश की आबादी का 25 प्रतिशत हिस्सा अंग्रेजों की दुर नीतियों का अंग्रेजों की निरंग कुष्टा का अंग्रेजों की अत्याचार का शिकार हुई है साथ लाग बत्तीस अजार साथ सो असी करांतिकारी तो सीधे शहीद हुए जिनको प्रत्यक शुरूप से हम जानते हैं उसकी अलावा परोग शुरूप से हुए तो इतनी बड़ी संख्या में शहादत देकर ये देश आजाद हुआ है कोई देश की आजादी इतनी कीमती नहीं होगी जितनी भारत की है इस देश की आजादी की कीमत अगर आपको जाननी हो समझनी हो तो उन करांतिकारियों के परिवार के लोगों से पूछिए जाकर जिनोंने किसी न किसी को खोया है इस आजादी की लड़ाई अगर हम कभी हमारे देश में ऐसे परिवारों में जाएं जिनके परिवार के लोग शहीद हुए आजादी के लड़ाई में और उनका दर्द सुने तो पता चलेगा कि आजादी की कीमत कितनी है अमर शहीद तांट्या टोपे भगत सिंग उधम सिंग चंदर शेकर जैसे हजारों लाखों करूरों करांतिकारियों के परिवारी जनों को जो दर्द है दिल में वो दर्द आजादी की कीमत बयान करता है हमारे देश में आजादी के लिए अपने को नियोचावर करने वाले अपना सर्वस सो लुटाने वाले ये जो करांतिकारी थे इनका कोई सपना था, इनका कोई आदर्श था, देश की आजादी को लेकर उन्होंने कुछ सोचा था, कि आजादी आएगी तो क्या होगा, और देश किस दिशा में आगे बढ़ेगा, उन सपनों को उन आदर्शों को जब हम देखते हैं, तो बहुत दुख होता है, तकलीफ ह कि किसी भी शहीद के आएक भी सपना इस देश की आज़ादी के बाद पूरा नहीं हुआ हमारे देश की जो सत्ता व्यवस्था है उसने इस देश को ऐसी दिशा में चलाया कि एक भी शहीद का सपना इस देश में पूरा नहीं हो पाए कभी-कभी तो उससे भी जादा अफसोस इस बात का होता है कि गुलामी की जिन निशानियों के खिलाफ हमारे शहीद लड़ रहे थे करांतिकारी लड़ रहे थे आजादी के बाद भी गुलामी की वो निशानिया इस देश में बाकी हैं उनको भी हम मिटा नहीं पाई जैसे अपने देश के करांतिकारियों ने अंग्रेजों की पुलिस के खिलाफ जितने भी संगर्ष किये वो सारे संगर्ष में जो करांतिकारी शहीद हुए तो वो पुलिस के अत्याचार का दुश्परिनाम था और पुलिस का अत्याचार जो होता था वो एक कानून के आधार पर होता था उस कानून का नाम है इंडियन पुलिस एक्ट ये इंडियन पुलिस एक्ट नाम का कानून अंग्रेजों ने बनाय था अठारे सो साथ में 1857 में जब करांथी हुई इस देश में तो उस समय अंग्रेजों की हालत खराब हुई थी पूरे देश के साड़े तीन सो इस्थानों पर अंग्रेजों के खिलाफ बगावत हुई थी और अंग्रेज उसमें हार गए थे 1857 की कुरांती के जो दस्तावेज इस देश में हैं वो ये बताते हैं कि अंग्रेजों की उसमें हार हुई थी पराजे हुई थी 10 मई 1857 से कुरांती की शुरुआत हुई मेरट में और 1 सितंबर 1857 तक इस देश में एक भी अंग्रेज जीवित नहीं बचा था भारत के करांती कारियों ने 3,64,000 अंग्रेजों का कतले आम कर दिया था मार डाला था हमारे देश के साधरन लोगों ने घास काटने वाले हसीय से अंग्रेजों के सिर काट दे थे पशुओं को चारा काटने वाला जो गणासा होता है उस से अंग्रेजों के सिर काटे थे भाला, तलवार, तीर, कमान, लाठियां इन शस्त्र का अस्त्रों का उप्योग करके भारतवासियों ने अंग्रेजों को मार डाला थे इतना गुस्सा भारत के लोगों में पैदा हुआ था 1857 इस 1857 की करांती में करोडों भारतवासियों ने अंग्रेजों का मुकाबला किया था और अंग्रेज मारे गए थे इसमें अंग्रेज जब हारे तो हिंदुस्तान से इस्ट इंडिया कमपनी का साशन समात्थ हो गया था कई भारत के राज्य अंग्रेजों की गुलामी से आजाद हो गए थे उस जमाने में भारत में 565 राज्य होते थे अभी जैसे 31 राज्ये हैं उस समय 565 राज्य हुआ करते हैं इस समय भारत का जो एक-एक जिला है वो उस समय एक-एक राज्य की हैसियत का हुआ करता था भोपाल एक राज्य था नरसिंगड एक राज्य था इसी तरह से हमारे देश में उज्जेन एक राज्य था इसी तरह से रतलाम एक राज्जी की हैसियत का था हमारे देश में एक एक जिला जो आज है 1857 में एक एक राज्जी था ऐसे सभी राज्जे जिनकी संख्या 565 वो गुलामी से आजाद हो गए थे अंग्रेजों का साशन खतम हो गया था क्योंकि अंग्रेज मारे गए थे एक भी अंग्रेज जिन्दा नहीं बचा थे तो अंग्रेजों की संसद में एक बहस होई थी और बहस इस बात की होई थी कि दुबारा भारत पर कबजा कैसे किया जाए एक बार तो हार गए अंग्रेज दुबारा वो आना चाहते थे इस देश कारण क्या था भारत में धन और संपत्ती उन्हें लूटना था जो बहुत अधिक मात्रा में था और इंग्लेंड उस समय दुनिया का सबसे गरीब देश था जब अंग्रेज सबसे पहली बार इस भारत में आये थे तो इंग्लेंड में भुख मरी की हालत थी और इंग्लेंड का इतिहास जब मैंने पढ़ा तो पता चला कि पंदरवी शताबदी में इंग्लेंड में साड़े तीन करोड लोग भूख से मर गए थे जो इंग्लेंड की आवादी का पचास प्रतिशत इतने बड़े पैमाने पर किसी देश में भूख से लोग मरे हों तो इस पश्ट है कि वहाँ गरीबी बहुत होगी बेरोजगारी बहुत होगी तो इंग्लेंड में बहुत गरीबी थी बहुत बेरोजगारी थी आपको सुनके हरानी होगी जब इस्ट इंडिया कमपनी भारत आई थी तो इंग्लेंड के अधिकांच लोगों के पास पहनने को कपड़े नहीं थे वो पशुओं को मार कर उसकी छाल लपेट कर रहा करते कपड़े बनाना अंग्रेजों को नहीं आता था क्योंकि कपड़ा बनाने के लिए जो कपास पैदा होती है वो उनके देश में नहीं होती थी तो कपड़े पहनने के लिए नहीं थे खाने को रोटी नहीं थी इंग्लेंड के खेतों में कुछ उत्पादन नहीं होता था क्योंकि वहां साल में छे से आठ महीने बरफ पड़ती है और खेतों में बरफ जमी रहती है तो घास का तिनका भी नहीं उग सकता तो खेती नहीं होती थी उत्पादन कुछ नहीं था जंगलों के जानवरों को मार के उनका मास खाके उनकी जिन्दगी गुजारते थे अंग्रेज और खर्च के लिए थोड़े पैसे की जरूरत है धन संपत्ती की जरूरत है तो कारखाने उनके यहां थे नहीं उद्द्योग धंदे चलते नहीं थे क्योंकि कारखाने और उद्द्योग उसी देश में चल सकते हैं तभी तो कपड़ा बनेगा और सूत होने के लिए कपास होनी चाहिए कपास होने के लिए खेती होनी चाहिए खेती होने के लिए मिट्टी होनी चाहिए जमीन होनी चाहिए पत्थर में खेती नहीं होती है मिट्टी में होती है अब इंग्लेंड देश का जो खेत है वहाँ पत्थरी पत्थर है मिट्टी तो बहुत कम है और जहां मिट्टी है वहाँ बरफ पड़ी रहती है साल में छेचे महीने बरफ जमी रहती है तो कुछ उगता नहीं उनके देश में जादा तो खेती नहीं है तो उद्योग नहीं थे उद्योग नहीं तो व्यापार नहीं हो सकता और उद्योग व्यापार नहीं तो आमंदनी का जरिया नहीं है कोई तो अंग्रेजों की आमंदनी किस बात से होती थी आपको सुनके हैरानी होगी एक हजार साल अंग्रेजों की आमंदनी का मुख्य रास्ता था लूट पाट करना अंग्रेजों के नागरिक छोटे छोटे समूव बनाते थे जिसको वो कमपनी कहा करते थे वो कमपनी लूट पाट किया करते थे अंग्रेजों के देश के नज़दीक से समुद्र गुजरता है उस समुद्र में पानी के जहाज आते जाते थे व्यापार करने के लिए उन जहाजों को लूटने का काम अंग्रेज किया करते और उस लूट के पैसे से उनकी जिन्दगी चला करते थी ये लूट पार्ट करने वाली जो कमपनिया थी उनी में से एक थी उसका नाम था इस्ट इंडिया जिसको लूट खोर अंग्रेजों ने बनाया था इस्ट इंडिया कमपनी का जो management था आज की भाशा में कहें board of directors उसमें सारे लुटेरे और चोर लोग ही थे बड़े बड़े लुटेरे जिनको आज काल हम हंदुस्तान में कहते हैं न माफिया लोग तो माफिया लोगों ने मिलके इस्ट इंडिया कमपनी बनाई थी कोई अच्छे लोगों की कमपनी नहीं थी वो भले लोगों की कमपनी नहीं थी लूट खोर लोगों ने डकैतों ने चोरों ने मिलकर एक कमपनी स्थापित कर ली थी इस्ट इंडिया और इंग्लेंड के राजा के साथ उन्होंने एक समझोता किया था इंग्लेंड के राजा को ये कहा कि हमको एक चिठी लिख दो आपको और चिठी में ये लिख दो कि ये कमपनी इंग्लेंड की अधिकरत कमपनी है तो बदले में हम जो भी लूटेंगे उसका एक बड़ा हिस्सा आपको दे दें इंग्लेंड का राजा भी गरीब था उसको भी पैसे चाहिए तो उसने एक चिठी लिखके दे दी उसको इस्ट इंडिया कमपनी कहती थी ये हमारा अथोरिटी लेटर है लूटने का लाइसेंस है ये तो वो चिठी लेके निकले और भारत में गुज गए क्योंकि भारत में उनको मालुम था कि धन और बहुत है संपत्ती बहुत है भारत में कई बार अंग्रेज आके जा चुके थे शुरू में फ्रांसी सी आये थे यहां डच लोग आये थे पुर्तगाली लोग आये थे और सब में भारत के बारे में एकी बात कही थी कि सोने की चिडिया है बहुत धन है इस देश में बहुत संपत्ती है इस देश में तो अंग्रेजों को ये मालूम हो गया कि धन संपत्ती बहुत है इसलिए वो इस देश में घुसे यहां के एक राजा से उन्होंने लाइसेंस ले लिया उस राजा का नाम था जहांगीर और उसने भी लाइसेंस दे दिया कि धीरे धीरे लूट मार बढ़ती गई पूरे गुजरात में फैल गई फिर बहुरत के अलग-अलग इस्थानों में फैल गई और अंगरेजों को लूट मार में इतना धन मिलने लगा कि उनके मन में लालच आ गया कि इस भारत में इतना धन है, इतनी सम्पत्य है तो यहाँ पर्मनेंट कबजा कर ले और जब उनके मन में ये लालच आ गया कि यहां कबजा कर लेना है हमेशा यहां पर अपनी सरकार बना के लूट मार करनी है तब उन्होंने इस्ट इंडिया कमपनी की सरकार बनाई इस देश में पहले इस्ट इंडिया कमपनी आई लूट मार करने फि फिर इस्ट इंडिया कमपनी की सरकार सो साल तक चली सो साल खूब लूटा उन्होंने फिर उसके बाद अंग्रेजों ने कहा कि अब संग्रेजों की संसद की सरकार बनाओ इस देश में तो अगले सो साल के लिए फिर संसद की सरकार चली तो सो साल इस्ट इंडिया कमपनी की सर सो साल अंग्रेजों की सर्umstak की सरकार और उसके पहले की लूत मार कुल मिलाकर धाइस सो साल उन्होंने इस देश को लूटा और धन सम्पत्ति सारा ले जाकर लंदन में जमा किया अंग्रेजों ने जो लूटा इस देश को तब उनकी हालत थोड़ी सुधरना शुरू हुई और उनकी गरीबी दूर हुई अंग्रेजों के इतिहासकार ये बात कहते हैं कि अगर उन्होंने भारत में आकर लूट मार नहीं की होती तो इंग्लेंड देश तो भूख से ही मर गया होता भारत आये धन संपत्ती लूटा पैसे एकठे हुए तब इंग्लेंड जिन्दा रहा और इंग्लेंड में एक ओद्योगी क्रांती हुई जिसको आप इतिहास में पढ़ते हैं उस ओद्योगी क्रांती का सारा पैसा भारत की लूट से गया कितना लूटा इन अंग्रेजों ने भारत को एक अद्वारन देता हूँ आपको एक अंग्रेज था इस देश में उसका नाम था रॉबर्ट क्लाइब बच्पन में आपने इतिहास की किताब पढ़ी होगी तो रॉबर्ट क्लाइब का नाम आपने जरूर सुना होगा प्लासी का एक युद्ध हुआ इस देश में 1757 में रॉबर्ट क्लाइब उस प्लासी के युद्ध को लड़ने के लिए आया था और उसने प्लासी के युद में सिराजुद दौला की सेना को हराया था ऐसा इतिहास में लिखा गया है दस्तावेज कुछ दूसरी बात बताते हैं कोई किसी को युद्ध में कब हरा सकता है जब युद्ध हो दस्तावेज बताते हैं कि प्लासी के मैदान में तो युद्ध हुआ ही नहीं तो फिर कैसे हरा दिया उसने प्लासी के मैदान में युद्ध नहीं हुआ समझोता हुआ अंग्रेजों का जो रॉबर्ट कलाइव था उसने सिराजुद दौला के सेनापती मीर जाफर से एक समझोता किया समझोता ये था कि मीर जाफर युद नहीं लड़ेगा अपनी पूरी सेना के साथ अंगरेजों के सामने आत्म समर्पन करेगा किस खुशी में? अंगरेजों ने मीर जाफर को वाइदा किया था कि तुम अगर आत्म समर्पन कर दोगे बिना युद लड़े तो हम तुमको बंगाल का राजा बना देंगे मीर जाफर उस समय बंगाल का रक्षा मंत्री था और वो प्रधान मंत्री बनना चाहता था अंग्रेजों ने उसको वाइदा कर दिया कि तुमको प्रधान मंत्री बना देंगे तुम हमारे साथ समझोता कर लो युद्ध मत लड़ो अपनी सेना के साथ आत्म समर्पन कर दो मीर जाफर बहुत लालची आदमी था कुरसी का और लालच था उसको पैसे का उसको ये लगा कि मैं राजा बनूँगा सारा धन मेरा हो जाएगा कुरसी भी मिल जाएगी तो वो मान गया और उसने अंग्रेजों के साथ एक समझोता कर लिया जिसमें युद्ध नहीं लड़ना है अंग्रेजों के सामने आत्म समर्पन करना है 23 जून 1757 को प्लासी के मैदान में यही हुआ सिराज़त दौला की फौज का सेना पती मीर जाफर 18,000 सेनिकों के साथ आत्म समर्पन कर दिया अंग्रेजों ने उनको बंदी बना लिया और घोशना कर दी कि हमने युद्ध जीत लिया युद्ध तो हुआ ही नहीं वहां तो आत्म समर्पन हुआ और उस आत्म समर्पन ने एक शर्मना का ध्याए इस देश में शुरू कर दिया अंग्रेजों की इस्ट इंडिया कमपनी की सरकार उसी दिन से शुरू हो गए जब उनकी सरकार बन गई बंगाल में थोड़े दिन उन्होंने मीर जाफर को प्रधान मंतरी बना के रखा लेकिन वो अंग्रेजों ने बनाया भारत वासियों ने नहीं तो मीर जाफर अंग्रेजों का गुलाम था बाद में अंग्रेजों ने मीर जाफर की हत्या कर दी अंग्रेजों का कहना था कि जो आदमी अपने लोगों से गद्दारी कर सकता है वो अंग्रेजों से भी करेगा तो मार डाला एक दिन मीर्जाफर को और अंग्रेज सीधे उस राज्य के मालिक हो गए फिर लूटा उन्होंने जी भरके लूटा बंगाल को तो कलकत्ता को लूटा इसने रावर्ड कलाइब ने साथ साल लगाता लूटता रहा उसके लूटने का तरीका क्या था विरोध करें उनको गोली से मार देना चुपचाप अगर अपना सामान दे दे तो अच्छा है विरोध करें तो मार देना ये तरीका था हूँ कभी-कभी वो छोटे-छोटे राजाओं के घर में चले जाते थे महल में और वहाँ जो धन संपत्ती है उसको लेके आते थे साथ साल रॉबर्ड क्लाइब ने ये धन्दा किया जितना माल इकठा हुआ वो लेके लंदन गया तो लंदन में उसको पूछा गया संसद में कि तुम भारत से कितना धन लेके आये हो तो रॉबर्ड क्लाइब ने कहा कि कितना धन है ये मुझे भी नहीं मालूम है उसको कहा गया कि मालूम क्यों नहीं तो उसने का गिना नहीं मैंने गिनने की फुरसत नहीं है बहुत सारा धन है सोने के सिक्के, चांदी के सिक्के, हीरे, जवारत तो फिर अंग्रेजों के राजा ने पूछा कि कुछ तो अंदाजा बताओ तो उसने का आप अंदाजा लगाना चाहते हो तो ऐसे लगाओ कि कलकत्ता से धन लूट कर जो मैं लाया हूँ उसको लंदन लाने के लिए पानी के 900 जहाज लगे एक पानी के जहाज में उस समय सत्तर मीटरिक टन माल आता था और एक मीटरिक टन में हजार किलोग्राम होते है मने एक पानी के जहाज में सत्तर हजार किलोग्राम सामान आता था ऐसे 900 जहाज भरके सोने के सिक्के चांदी के सिक्के हीरे जवहराद मोती, पन्ना, मानिक ये एक अंग्रेज लूट के ले गया जिसका नाम था रॉबर्ट क्लाई उससे कहा गया कि तुम इस धन का मूल ले निकालो कितना मूल ले है तो रॉबर्ट क्लाईब ने ब्रिटिश पार्लेमेंट में जवाब दिया था कि जितना धन मैं लाया हूँ वो लगबग एक बार यार सेट कर दो ना इसको क्या समस्या है बार बार ये क्यों सीटी बजा रहा है थोड़ी साउंड कम कर दो रॉबर्ट क्लाईब को जब पूछा गया ब्रिटिश पार्लेमेंट में कि इसका अंदाजा बताओ ये धन है कितना तो उसने संख्या जो बताई वो मैं आपको बताता हूँ उसने कहा कि वन थाउजन मिलियन इस्टर्लिंग पाउंड वन थाउजन माने एक हजार मिलियन का माने दस लाख तो एक हजार गुणा दस लाख इस्टर्लिंग पाउंड और ये उसने बताया था सत्रे सो त्रे सट में अब सत्रे सो त्रे सट से संद दो हजार नो आ गया अगर आज के हिसाब से इसको निकाला जाए तो ये कितना धन निकलता है उस जमाने का एक स्टर्लिंग पाउंड आज के जमाने के करीब करीब तीन सो स्टर्लिंग पाउंड के बराबर है अबुमुल्यन होने के कारद और एक स्टर्लिंग पाउंड में लगबग 85 रुपय हैं तो ये धन निकलता है 1000 गुणा 10 लाख गुणा 300 गुणा 85 इतना 1000 गुणा 10 लाख गुणा 300 गुणा 85 अगर इसको आप निकालेंगे तो ये धन करीब करीब 24 लाख करोड रुपई के आसपास आज के हिसाब से इतना संपत्ति और इतना धन एक अंग्रेज ने लूटा इस देश में से जिसका नाम था रॉबर्ट कलाइब और ये रॉबर्ट कलाइब अकेला लूटेरा नहीं था इसके आगे पीछे बहुत लोग आए रॉबर्ट कलाइब गया लूटने के बाद तो वारिन हैस्टिंग आ गया उसने लूटा फिर इस देश को 8-10 साल तक फिर वो चला गया तो एक तीसरा आ गया करजन उसने लूटा इस देश को फिर करजन चला गया तो विलियम वेंटिंग आ गया उसने लूटा फिर वो चला गया तो डलहुजी आ गया उसने लूटा फिर डलहुजी के बाद लॉरेंस आया उसने लूटा फिर ऐसे करते करते 84 अंग्रेज गवर्नर जर्णरल आये जिनों ने इस देश को लूटा आखरी लुटे रहा जो अंग्रेज था इस देश में वो माउंट बेटन था तब तक ये देश लुटता ही रहा परिणाम क्या हुआ लगातार कोई देश अगर सालों साल लूटेगा उसका धन संपत्ती कोई लेके जाएगा तो वो देश गरीब और कंगाल हो ही जाएगा तो भारत की गरीबी इस लूट के कारण होई वरना भारत गरीब देश नहीं था क्योंकि भगवान ने हमको गरीब नहीं बनाया दुनिया में भारत जैसा देश नहीं है इस देश की संपत्ती और समुरुद्धी का अंदाजा आप लगाना चाहें तो सारे भारत देश में करोडों हेक्टेयर जमीन है जिस पर चार फसल होती है दुनिया में कहीं नहीं होती है हम भारत की जमीन में गेहूं का एक दाना डालते हैं उस एक गेहूं के दाने में से लगबग सो गेहूं के दाने निकलाते हैं कभी कभी सवासो निकलाते हैं अब एक गेहूं का दाना डाल कर सो गेहूं दाने पैदा हो इतना उत्पादन तो कहीं नहीं होता जो इस देश की मिट्टी में होता है बाजरे का एक दाना डाल दो इस देश में उतपादन इतना जबरजस्त होता है आलू का थोड़ा सा फसल लगा दो 20-25 किलो आलू तो हजारों टन आलू पैदा हो जाता है टमांटर का एक पौधा लगा दो तो उसमें किलो किलो टमाटर आ जाता है लौकी का एक बीज डाल दो तो सौ से डेड़ सो लौकी तूटती है उसे एक बेल पर टिंडा है भिंडी है माने उत्पादन इस देश में इतना जबरजस्थ है क्योंकि खेत की मिट्टी सबसे अच्छी है और पानी की विवस्था अच्छी है इसलिए खेत में बहुत पैदा होती है दुनिया के किसी देश में नहीं होता उतना हमारे देश में होता इसलिए ये देश में समरुद्धी तो होने ही वाली है जिस देश के खेतों में उत्पादन अच्छा होगा वहां कार खाने भी चलेंगे क्योंकि कच्चा माल है तो कार खाने आप चला सकते हैं पक्का माल बनाएं कार खाने का माल बेच के लाखों करोडों का मुनाफ़ कमा सकते हैं तो भारत के खेतों के उत्पादन के कारण अच्छी मिट्टी के कारण इस देश में समरुद्धी बहुत रही और वो समरुद्धी में जो माल पैदा हुआ वो हम बेचते रहे दुनिया बरके बाजार में तीन हजार साल भारत का माल दुनिया में बिकता था उससे भारत इतना पैसे वाला इतना समरुद्ध शाली देश हुआ कि इसको सोने की चुडिया लोग कहा करते ये रॉबर्ट कलाइब जब घरों में लूटने के लिए जाता था तो उस समय का वो अपनी डायरी में कुछ लिखा करता था कि मैंने कितने घर लूटे क्या क्या संपत्ति लूटी तो उसकी डायरी के कुछ पन्ने मैंने पढ़े हैं उनकी फोटो कापी भी मेरे पास है उसमें वो कहता है कि जिस घर में भी मैं घुसा वहां सोने के सिक्कों का धेर ऐसे लगा रहता था जैसे चने का धेर लगा रहता अब सोने के सिक्कों का धेर इस देश के घरों में रखा हो चने के धेर की तरह गेहूं के धेर की तरह तो अंदाजा लगा सकते हैं कितना सोना रहा हो तब एक दिन मेरे समझ में आया कि जिस देश में सोना इतना जादा रहा हो तभी तो सोने के मंदिर इस देश में बने वरना दुनिया के किसी देश में क्यों नहीं बने भारत अकेला देश है जहां सोने के मंदिर है दुनिया में कहीं सोने की मस्जिद नहीं है सोने का गिरजा घर भी नहीं है भारत में सोने के मंदिर है और एक नहीं है अम्रत्सर का सोण मंदिर फिर दूसरा यादी नहीं किसी को मालूमी नहीं मैंने एक बार अंग्रेजों के जो दस्तावेज हैं उसमें से निकाल निकाल के सूची बनाई तेरे हजार साथ सो असी सोने के मंदिर हैं इस ते सोने का मंदिर है हमारे देश में तिरुपती बालाजी सोने का मंदिर है हमारे देश में वैश्णो देवी सोने का मंदिर है ऐसे 13,780 सोने के मंदिर एक सोने का मंदिर तो इस देश का इतना जबरजस्त रहा सोमनात का कि उस एक मंदिर को लूटने के लिए 17 साल एक विदेशी ओता रहा मेहमूद गजनवी तो भी पूरे मंदिर को लूट नहीं पाया मेहमूद गजनवी ने सोमनाथ का मंदिर 17 बार लूटा था फिर भी धन संपत्ती बचा रह गया उसको लूटने के लिए 18 वी बार फिर आया रास्ते में मर गया इसलिए लूट नहीं पाया वरना फिर लूट था एक ही मंदिर को लूटने में सत्रे साल लग गए उसको ऐसे अधवुत सुन मंदिर इस देश में मैंने एक दिन सोचा कि किसी देश में सोने के मंदिर कब बनाए जाएंगे जब लोगों के पास बहुत सोना हो जाए तब ही न इतना सोना लोगों के पास एकठा हो जाए कि उसका इस्तेमाल करते करते लोग ठक जाएं परेशान हो जाएं तो सोने का दान करेंगे तो उस दान में से मंदिर बनेंगे यही तो होता है न तो हमारे लोगों के पास इतना धन संपत्ती रहा कि सोने का दान करकर के हमने मंदिर बनाए आपको ये सुनके हिरानी होगी कि इस देश में राजाओं ने मंदिर नहीं बनाए लोगों ने मंदिर बनाए राजाओं के मंदिर नहीं है इस देश में लोगों के बनाए हुए मंदिर राजाओं ने तो पस इतना किया था कि लोगों ने जो पैसा दान दिया वो राजाओं ने अपने कोश में सुरक्षित इकठा रखा और मंदिर बनवा दिया पैसे राजाओं ने नहीं दिये मंदिर बनाने के पैसे जनता के थे सारे ये बहुत महत्तु की बात है इस देश तो इतना धन संपत्ती जिस देश में रहा हो वहाँ अंग्रेजों ने आकर लूट की है और वो लूट धाई सो साल तक चली और उसमें हमारा देश कंगाल हो गया भिकारी हो गया गरीबी आगई हमारी ये गरीबी जो आज इस देश में दिखाई देती है ये अंग्रेजों की लूट का दुश परिनाम है जब भी किसी देश की सेकड़ों सेकड़ों साल तक लूट होगी वो देश गरीब और गरीब और गरीब ही होता चला जाएगा मैं एक अंग्रेज की आपको कहानी सुनाता हूँ उसका नाम था मैकॉले टीवी मैकॉले वो भारत आया सब्तरे साल भारत में रहा उत्तर दक्षिन पूरा पश्शिम सब जगे गया भारत में उसने जब प्रवास किया उसने घूमा फिर लोट के लंदन गया लंदन की पार्लेमेंट में दो फरवरी 1835 को उसने एक भाषन दिया बहुत जोरदार भाषन है उसका जैसे अपने नेता लोग समा में भाषन देते हैं ऐसे ही वहाँ होता है लंदन तो मैकॉले भाषन दे रहा है और क्या कहराएं में सुनाता हूं आपको अंग्रेजी में ही सुनाता हूं फिर इंदी करूंगा उसका वो कहता है I have traveled length and breadth of this country India and I have not seen a single beggar in this country India वो कहता है मैं भारत में उत्तर दक्षन पूरब पश्चिम सब जगे घूमा सत्रे साल घूमा वो इस देश में और कहता है मेरे सत्रे साल के भारत के प्रवास में मैंने कभी एक भिकारी को भीक मांगते भारत में नहीं देखा अब कोई आदमी सत्रे साल घूमे इस पूरे भारत की परिक्रमा करे और उसको एक भिकारी नहीं मिला पूरे देश में इसका मने इस देश में कोई भिकारी होता ही नहीं था भिकारी कोई कब होता है जब गरीब होता है यहाँ कोई गरीब ही नहीं था तो भिकारी नहीं था फिर आगे वो कहता है मैं को ले and I have never seen a unemployed youth in India एक भी बेरोजगार नोजवान मैंने भारत में नहीं देखा हर व्यक्ति इस देश में किसी ना किसी रोजगार में लगा हुआ है कोई बेरोजगार इस देश में नहीं है माने देश में उद्योग धंदे और व्यापार का इतना अच्छा माहुल था कि कोई खाली हाथ रही नहीं सकता था फिर आगे वो कहता है I have never seen a lock on the door of Indian house वो कहता है भारत के घरों पर मैंने कभी ताला लगाते किसी को नहीं देखा कोई ताला नहीं लगाता भारत और वो भाशन में कहता है कि ताला होता क्या है इनको मालूम ही नहीं भारत वासे क्यों वो कहता है चोरी नहीं होती इस देश में कोई चोर ही नहीं है इस देश में अब चोरी होती नहीं कोई फिर आगे कहता है वो कहता है इतना धन और संपत्ती इस भारत के पास है हम कभी भी इस देश को गुलाम नहीं बना सकते Such high moral values I have seen in this country India वो कहता है नेतिकता में इतने उचे मूले हैं भारत के कि हम अंग्रेज कभी सोच ही नहीं सकते इस भारत देश के बारे साड़े तीन घंटे का उसका भाषन है और वो ऐसी बहुत सारी बातें बोल रहा है वो कहता भारत में कोई शराबी नहीं है भारत में कोई जुवारी नहीं है कोई बीडी सिगरेट नहीं पीता कोई शराब नहीं पीता क्योंकि भारतवासी मानते हैं कि शराब पीना, बीडी सिगरेट पीना पाप है इसलिए कोई नहीं पीता है कोई मास नहीं खाता इस देश में क्योंकि भारतवासी मानते हैं कि मास करना, मास खाना वो भी पाप है तो ऐसा बहुत लंबा वरनन वो भारत का करता है अब ये वरणन कब का है सन 1835 का आज से अगर हिसाब लगाएं तो 165 साल पुराना या 175 साल पुराना तो 175 साल पहले भारत अगर इतना पैसे वाला देश था इतना समरुद्ध शाली देश था कि यहां कोई भिकारी नहीं यहां कोई बेरोजगार नहीं यहां कोई चोर नहीं यहां कोई शराबी नहीं कोई जुआरी नहीं तो कितना सुन्दर कितना अधुद भारत रहा होगा फिर इस भारत में 175 साल में क्या हो गया जो हम इतने गरीब हो गए भिकारियों की लंबी लाइनव इस देश में है बेरोजगारों की इतनी वड़ी फौज है इस देश में व्यसन करने वाले शराब पीने वाले ब्यूडी सिगरेट पीने वाले मास खाने वाले लगातार इस देश में बढ़ते गए तो वो सब का एक ही उत्तर है कि पिछले 175 साल में इतना लूटा है अंग्रेजों ने इतना लूटा है कि कुछ बचा ही नहीं अब इस देश में तो लोग भिकारी हो गए गरीब हो गए बेरोजगार हो गए मुफलिसी का शिकार हो गए भुकमरी का शिकार हो ये लूट हुई इस देश की जिसके कारण ये देश इतनी बुरी स्थती में आ गया अब मैं आपको थोड़े आंकड़ों की बात करूँ जब ये मैकॉले भारत में घूम रहा था उस समय एक भी गरीब नहीं था जब अंग्रेजों ने 175 साल इस देश को लूटा तो इस देश में साड़े चार करोड लोग गरीब हो गए और उस समय हमारी कुल आबादी थी 20 करोड तो 20 करोड की आबादी में साड़े चार करोड गरीब हो गए इसका मने 25 परसेंट लोग देश के गरीब हो गए तो हमारे क्रांतिकारी क्या कहते थे कि अंग्रेजों की ये लूट हो रही है धन और संपत्ती इंग्लेंड जा रहा है तो भारत में गरीबी आ रही है तो भारत की गरीबी को रोकना है खतम करना है तो अंग्रेजों की लूट को बंद करना पड़ेगा और अंग्रेजों की लूट जब बंद होगी तब ही भारत अमीर और समरुद शाली बनेगा तो करांतिकारियों ने अंग्रेजों के खिलाब फिर आंदोलन किया और उस आंदोलन में सफलता मिली 15 अगस्त 1947 को अंग्रेज भारत से चले गए तो हमारे क्रांतिकारियों ने बलिदान किये अपना जीवन लगाया सारा तन्मंधन देश के लिए नियोचावर किया तो अंग्रेज भारत से चले गए देश की लूट बंद हो जाएगी क्रांतिकारियों ने ऐसा सपना देखा अब मुझे आज की कहानी आपसे कहनी है ये तो भूतकाल हो गया भारत का वरतमान में देश का क्या हाल है इसको जरा देखा जाए समझा जाए तो वरतमान की इस्थिती ये है कि जब अंग्रेज भारत से गए थे तो साड़े चार करोड गरीवों को छोड़ कर गए थे इस देश में अब अंग्रेजों के जाने के 62 साल के बाद इस देश में 84 करोड लोग गरीव हैं जो भुक मरी के शिकार है हमारे देश की जो सरकार है न दिल्ली से जो चलती है जिसको केंदर सरकार कहते हैं इस केंदर सरकार ने अभी थोड़े दिन पहले एक बहुत बड़े अर्थशास्त्री व्यक्ति को इस बात के लिए जिम्मेदारी दी थी कि भारत में गरीबों के बारे में अध्यन करो अभ्यास करो और सरकार को बताओ कि कितने गरीब हैं इस देश के जो अर्थशास्त्री ने ये काम किया उनका नाम है अर्जुन सेन गुपता बंगाल के रहने वाले हैं बहुत बड़े विद्वान इन्होंने पांच साल अध्यन किया अध्यन करके एक रिपोर्ट बनाई उस रिपोर्ट का नाम है अर्जुन सेन गुपता कमीशन रिपोर्ट वो रिपोर्ट जब संसद में पेश की गई तो मेरे जैसे आदमी को भी मिल गई पढ़ने को मेरे कुछ मित्र हैं जो सांसद हैं उनसे मैंने का रिपोर्ट मुझे भी दे दो पढ़नी हैं तो मैंने जब वो रिपोर्ट पढ़ी तो मुझे धक्का लगा कि उस रिपोर्ट में लिखा हुआ है कि भारत में गरीबों की संख्या अब 84 करोड हो गई है और ये 84 करोड लोगों की गरीबी इतनी भयंकर है कि एक व्यक्ति एक दिन में 20 रुपई से ज़्यादा नहीं खर्च कर सकता 84 करोड लोग ऐसे इन 84 करोड में 50 करोड तो इतने गरीब हैं जो एक दिन में 15 रुपई खर्च नहीं कर सकते 25 करोड तो इतने गरीब हैं जो एक दिन में 10 रुपई खर्च नहीं कर सकते और 10 से 15 करोड लोग इतने गरीब हैं जो एक दिन में 5 रुपई भी खर्च नहीं कर सकते अब मन में प्रशनाता है कि अंग्रेजों ने तो भारत को लूटा इसलिए ये देश गरीब हो गया अंग्रेजों के जाने के बाद किस ने लूटा इस देश को जो ये देश गरीब हो गया मन में ये प्रशनाता है तो हम लोगों ने भी अभ्यास करना शुरू किया तो पता चला कि अंग्रेजों ने लंदन से आकर इस देश को लूटा और गरीब बना दिया अब आजादी के बाद काले अंग्रेजों ने इस देश को लूटा और इस देश को भयंकर गरीब बना दिया आजादी के बाद इसी देश में काले अंग्रेज पैदा हो गए उन्होंने इस देश को लूट लूट कर गरीब बना दिया आप बोलेंगे ये काले अंग्रेज कौन है ये सब वो काले अंग्रेज हैं जिनको आप नेता कहते हैं इस देश का नेता वही है जो लेता ही लेता है देता कभी कुछ नहीं भिकारी की हालत है लेकिन करोड़ पती भिकारी हर समय दे दो, दे दो, दे दो कभी वोट मांगेगा, कभी नोट मांगेगा कभी कुछ मांगेगा, कभी देने की बात नहीं हमेशा ले नहीं ले मेताओं ने लूटा पिछले 62 साल में इस देश को फिर हम लोगों ने अंग्रेजों के बारे में जैसे दस्तावेज एकटे किये रौबर्ट क्लाइब ने लूटा, वारेन हेस्टिंग्स ने लूटा, करजन ने लूटा वो सब आंकड़े, सब दस्तावेज हमने इकटे किये हैं, जमा किये हैं ऐसे ही हमने 62 साल आजादी के बाद भारत के नेताओं ने जो लूटा उसके भी दस्तावेज इकटे किये उसके भी आंकड़े इकटे किये और इन दस्तावेजों में एक दो नहीं हजारों नाम है इस देश में कई नेताओं की हमने जनम कुंडली बनाई है जनम कुंडली से मतलब क्या है उन्होंने नेतागिरी शुरू करने के पहले क्या धन और संपत्ति घर में जुटाया और नेतागिरी में आने के बाद कितना हो गया जब वो इस देश में सांसद बने विधायक बने या मिनिसिपल कॉर्पुरेशन में पारशद बने तो कितना पैसा था और बनने के बाद कितना हो गया तो कुछ नेताओं की सूची बनी है उनमें अभी तक 480 नाम, 420 नाम इकठे हुए है इन नेताओं के बारे में मैं एक बात कहना चाहता हूँ नाम कुछ दिनों के बाद आपको मैं बताऊंगा अभी आप इतना जान लो कि एक-एक नेता के पास 20 साल पहले टूटी साइकल नहीं थी चलाने को खाने को घर में कुछ नहीं था इतना भी पैसा नहीं था उनके पास कि अपनी जेब से 2 रुपए खर्च करके चाए पी सकें चाए भी उधार की पीते थे पही चाए पिला दे दूसरों की जेब से निकाल निकाल के चाए पीने वाले दूसरों की जेब से पैसे निकाल के बस का किराया देने वाले दूसरों की जेब का पैसा निकाल कर रेल में चलने वाले तूटी साइकल भी जिनके पास नहीं थी संपत्ती के रूप में अब उन नेताओं में एक-एक के पास 20,000 करोड की संपत्ती है एक-एक के पास बीस हजार करोड़ कहां से आया ये किस ने दिया उनको कभी-कभी ये नेता पकड़ जाते है एक पकड़ा गया उसका नाम था सुखराम याद है आपको बिस्तर के नीचे गद्दे पर पान-पान सो के नोटों की गड़ियां विछा के सोता था CBI ने जो घर में छापा मारा तो गद्दे के नीचे से पाँच-पान सो के नोटों की गड़ियां निकली और ये तकिया है ना उसमें से निकली रूई के अंदर छुपा के रखता था तकिये में गड़े में रूई के अंदर छुपा के रखता था उसके उपर घर में पानी की एक विशाल टंकी है तो प्लास्टिक के पॉलिथिन में गड़ियां भरवर के टंकी में फेंकी होई थी उसमें ये सब धन जब निकला और सुकराम से पूछा गया भाईया ये आया कहां से तो उसने का भगवान ने दिया है CBI एधिकारी ने का भगवान भी बड़ा बेइमान है जो तुझको ही देता है ना मुझे देता है ना इसको देता है ना इनको देता है फिर उसने दूसरा बयान बदला उसने का ये मेरी पार्टी का पैसा है पार्टी वालों ने का ये हमारा नहीं है तो फिर तीसरा बयान बदला और वो बयान ये था कि ये मेरा पैसा है तो तुम्हाने पास कहां से आया तो घूस से, भरष्टाचार से, रिश्वत खोरी से इसी मेंसे आएगा और कां से आएगा तो अब आज़ादी के 62 साल में हमारे नेता लूट रहे हैं इस देश को घूस के माध्यम से ब्रषटाचार के माध्यम से रिश्वत खोरी से और लूट लूट के अपने घर भर रहे हैं ऐसे इस देश में हजारों नेता हैं जिन्नोंने 62 साल इस देश को लूट लूट कर इतना गरीब बना दिया है कि अंग्रेज गए थे तो साड़े चार करोड गरीब थे अब अंग्रेजों के बाद इस देश में 84 करोड लोग गरीब हो गए गरीबी बढ़ने का एक ही कारण होता है लूट लूट और लूट बढ़ गई वो गरीब क्यों नहीं हुए हम कहते हैं ना जनसंक्या बढ़ने से हमारे देश में गरीब ही बढ़ गई तो जनसंक्या तो पिछले 50 साल में दुनिया के 200 देशों की बढ़ गई वो तो गरीब नहीं हो रहे ब्रिटेन की जनसंख्या बढ़ गई, अमरीका की बढ़ गई, जर्मनी की बढ़ गई, फ्रांस की बढ़ गई, इटली की बढ़ गई, नौर्वे की बढ़ गई, बेल्जियम की बढ़ गई, डेनमार्क की बढ़ गई, हॉलेंड की बढ़ गई, इन सब देशों की जनसंख्य बढ़ गई और हमसे जादा बढ़ गई आप बोलेंगे वो कैसे मैं आकणों से बताता हूं भारत की जनसंख्या पिछले पचास साथ साल में साड़े तीन गुनी बढ़ी है आजाधी जब आई थी तो हम 32 करोड थे तेथीस करोड अब हम 115 करोड हो गए तो लगबग 3.5 गुनी जनसंख्या हमारी बढ़ गई और अमरीका की जनसंख्या तो 5 गुनी बढ़ गई जर्मनी की साड़े चार गुनी बढ़ गई फ्रांस की जन संक्या साड़े तीन से चार गुनी बढ़ गई ब्रिटेन की जन संक्या पांच गुनी बढ़ गई दुनिया में तमाम देशों की जन संक्या हमसे जादा बढ़ गई लेकिन वो तो गरीब नहीं हो रहे हैं वो तो अमीर के अमीर और अमीर और अमीर और अमीर होते जा रहे हैं तो हमारे ही देश में जनसंक्या बढ़ने से गरीबी क्यों आएगी अगर जनसंक्या बढ़ने से गरीबी आएगी तो सारी दुनिया में आनी चाहिए सिद्धान्त अगर एक है तो वो अमरीका के लिए भारत के लिए एक ही होना चाहिए उनके यहां तो जनसंक्या बढ़ने से गरीबी नहीं बढ़ रही है क्योंकि उनके यहां लूट नहीं होती है इस्पेन नाम का एक देश है दुनिया में वहां की जनसंक्या हमारी तुल्ना में दस गुनी बढ़ गई पचास साल में लेकिन इस पें दुनिया का सबसे अमीर देश है इस समय क्योंकि वहां करप्शन नहीं है, ब्रश्टा अचार नहीं है, घूस खोरी नहीं है, रिश्वत खोरी नहीं है वहां के नेता लूट नहीं सकते क्योंकि वहां बहुत सखत कानून है, इसलिए वहां अमीरी बढ़ रही है तो भारत में लूट खोरी है, रिश्वत खोरी है, हराम खोरी है, इसलिए यहां गरीबी बढ़ रही है और जंसंक्या बढ़ने की बात अगर सच होती तो और एक उधारन देता हूँ साड़े तीन कुनी जंसंक्या बढ़ी तो गरीबी भी साड़े तीन कुनी बढ़नी चाहिए जाधा से जाधा तो हम उस समय साड़े चार करोड थे अब पंद्रे करोड हो जाने चाहिए थे गरीब 84 करोड कहां से हो गए इसका जवाब नहीं है नेताओं के पास ये इसलिए हो गए कि लाखों करोडों रुपई ये हर साल लूट लेते हैं इस देश का आपको याद है इस देश में एक प्रधान मंतरी थे उनका नाम राजीव गांदी उन्होंने संसद में कहा था ये कि जब मैं गरीब आदमी के विकास के लिए दिल्ली से एक रुपया भेजता हूँ तो उस गरीब आदमी के पास पंद्रे पैसा ही पहुँचता है इसका मतलब 85 पैसे की लूट होती है एक रुपय में अगर 85 पैसे की लूट होती है इसका माने हमारे 85 प्रस्यत संसाधनों की लूट होती है और ये राजीव गांदी ने 1984 में कहा किसी नेता माई के लाल में दम नहीं थी जो राजीव गांदी के कहे हुए को गलत सिद्ध करे किसी ने गलत नहीं कहा और फिर राजीव गांदी के बाद कितने प्रधान मंत्री आए इस देश में वी पी सिंग आए चंदर शेखर आए नरसिम्मा राओ आए इंद्र कुमार गुजराल आए देव गोड़ा आए अटल बिहारी वाजपेई आए और अब मनमहन सिंग आए सब प्रधान मंत्रियों को ये सवाल पूछा गया पत्रकारों के द्वारा अनेक अनेक समय पर कि राजीव गांदी की बात से आप सहमत है तो सारे प्रधान मंत्री कहते हैं हाँ सहमत है अभी के प्रधान मंत्री तो कहते हैं कि राजीव गांदी के समय में एक रुपया भेजा जाता था तो पंद्र पैसा पहुंचता था अब तो दो हजार नो में एक रुपय में दस पैसा भी नहीं पहुंचता अब तो 90 पैसे की लूट हो रही है इस देश में मन में हमेशा ये प्रशन आता था आपको मालूम है ये नेता चुनाव लड़ते हैं चुनाव के समय वो एफिडेविट देते हैं न तो एफिडेविट में लिखते हैं मेरे पास कार भी नहीं है मैं तो बेकार हूँ आप कल्पना कर सकते हो इस देश की सत्ता व्यवस्था के शीर्च पर बैठा हुआ कोई नेता एफिडेविट में लिख रहा है मेरा घर नहीं है मेरे पास कार नहीं है मैं तो किराए के घर में रहता हूँ मैं तो किराए की कार में चलता हूँ कोई पारटी का अध्यक्ष ये कहे कि मेरा अपना घर नहीं है मेरे पास कार नहीं है बैंक बेले वाला है ही नहीं इस देश में और किसी को मौका भी नहीं है लूटने का इस देश में या तो अधिकारी लूटेगा या तो नेता लूट तो लुट तो रहाई है लेकिन जब चुनाव लड़ते हैं और घोशना पत्र देते हैं एफिडिविट देते हैं उसमें लगता है कि इनके पास तो कुछ नहीं है तो है कहां फिर यह इसको जब हमने खोजना शुरू किया तो पता चला यह सारा पैसा लूट लूट के विदे विदेशी बैंकों में जमा करते हैं यहां नहीं रखते हैं यहां रखेंगे तो पकड़ा जाएगा किसी ना किसी दिन चापा पड़ जाएगा सी बी आई का हो सकता है एन्फॉर्समेंट डिरेक्टृट का हो सकता है तो बहुत चालाक और हरामी नेता हैं लूटते तो हैं ले जाके विदेशी बैंकों में जमा कर देते हैं फिर हमने खोजना शुरू किया कि विदेशी बैंकों में कितना जमा किया हुआ है तो स्विद्जर लेंड नाम का एक देश है वहां की बैंकों ने नेताओं का पैसा रखा हुआ है वहां 36 बैंके हैं जैसे अपने देश मे है ना State Bank of India, Punjab National Bank, Kanaara Bank, ऐसे ऐसे Switzer Land में कुछ बैंके हैं, एक का नाम है Bank of Geneva, Bank of Zurich, Bank of Switzer Land, ऐसी 36 बैंके हैं, उन बैंकों में नेताओं के खाते खुले हैं, भारत के नेताओं के, उन में पैसा रखा हुआ है, ये जो 36 Switzer Land की बैंके हैं, इनका एक Association है, Swiss Bank Association उसको कहते हैं, उनकी हर साल एक Report निकलती है, उस Report में वो बताते हैं, कि कितना धन उनकी बैंकों में जमा हैं, तो पिछले साल उनकी रिपोर्ट आई, उसमें उन्होंने कहा, कि भारत के नेताओं का, Switzer Land की बैंकों में, एक हजार पांच सो अरब डॉलर जमा हैं, एक हजार पांच सो अरब डॉलर अरब, अरब का माने सौ करोड, एक हजार पांच सो में सौ करोड का गुणा करो, इतने डॉलर, और एक डॉलर में पचास रुपया होता है, तो एक हजार पांच सो में 100 का गुणा करो और 50 का गुणा करो इतने रुपए तो ये रुपए में निकलता है 75 लाख करोड रुपए 75 लाख रुपए नहीं 75 करोड भी नहीं 75 लाख करोड रुपए ये इतनी बड़ी संख्या है कि इसको कैलकुलेटर में नहीं लिख पाते calculator फेल हो जाता है हाँ सच में calculator फेल हो जाता है आप लिख के देख लो मैंने लिखा था कारण जानते हैं क्या है calculator में 12 अंक आते हैं और इस 75 लाख करोड को लिखने में 16 अंक लगते है 16 75 लिखना फिर शून ने शून 0000 जीरो चौदे वार जीरो लगाना तब 75 लाग करोड लिखा जाता है इतना लूट के नेताओं ने स्विस बैंकों में रख लिया फिर थोड़े दिन बाद एक और जानकारी मिली स्विर्जरलेंड के अलावा कुछ और देश हैं दुनिया में एक छोटा सा देश है उसका नाम ह पनामा बहुत छोटा सा एक छोटा सा देश है उसका नाम है गिनी बिसाओ बहुत छोटा सा फिर एक छोटा सा देश है उसका नाम है ट्रिनी डॉड फिर एक छोटा सा देश है उसका नाम है टुबेगो ऐसे 70 देश और हैं वहां भी भारत के नेताओं के खाते खुले हुए और उन देशों की बैंकों में 35 लाख करोड और जमा किये हुए माने कुल मिलाकर 110 लाख करोड रुपिया भारत के हरामी निकम्मे नेताओं ने लूट लूट कर विदेशी बैंकों में रख ले आप बोलो इनको हरामी न कहें तो क्या कहें इससे अच्छा शब्द है आपके पास तो मुझे बता दो मैं कहूँगा इतना लूटा है इस देश को अब मुझे दर्द इस दिल में ये है कि पहले अंग्रेज लूटते थे ये देश गरीब हो गया अब काले अंग्रेज लूट रहे है तो गरीबी ही आएगी और क्या आएगा इस देश में बताओ खुशाली कैसे आएगी गरीबी ही आएगी इसका मतलब बिल्कुल साफ है कि इस देश की गरीबी अगर मिटानी है तो ये लूट बंद करानी पड़ेगी नहीं तो ये गरीबी भटेगी नहीं मिटेगी नहीं ये कुछ ऐसी कहानी है कि एक घड़ा है आपके पास उसमें पानी भरो और ये कहो कि घड़ा लबालब भर जाए ये तबी संबब है जब घड़े में छेद ना हो और घड़े में बीसियों छेद कर दें कितना भी तेज नल के नीचे रख दो वो कभी भर ही नहीं सकता क्योंकि पानी उसमें से निकलता रहता है देश की लूट अगर ऐसे ही होती रहेगी देश में कभी अमीरी आ नहीं सकती गरीबी ही आएगी इन अधिकारी और नेताओं ने कितना लूटा है इस देश को मैं कुछ बताता हूँ आपको मैं महराश्ट में पिछले दस साल से रहता हूँ महराश्ट में एक नेता है नाम नहीं लेता मैं उसका हाँ क्योंकि मामला थोड़ा गंबीर है बेकर आप तुरंद समझ जाएंगे एक मिनट लगेगा आपको समझने में नाम नहीं लू तो भी समझ जाएंगे वो नेता के घर में 20 साल पहले खाने को रोटी नहीं थी पहनने को कपड़ा नहीं था दूसरों की जेब से पैसे निकालके बंबई जाता था बस में बैठके ट्रेन में बैठके अब उसको मौका मिल गया मुख्यमंत्री बनने का केंद्र सरकार में मंत्री बनने का आज उस अकेले नेता के पास बंबई से पूना के बीच की हजारों एकड़ जमीन है एक नेता के नाम से अरे अब आप क्यों बोल रहे हैं आपको मालूम ही है कितने होशयार लोग है अब आप अंदाजा लगा लो कि एक नेता के पास बंबई से लेके पूना के सब गाउं की हजारों एकड जमीन है एक के पास कितना लूटा होगा एक और ऐसे ही नेता है महाराष्ट में बीस साल पहले वो दादर रेलवे स्टेशन पे भाजी बेचता था पालक बेचता था, मेथी बेचता था छोटे छोटे गड़े बना के बेचता था आज उसके पास बंबई में बीस हजार करोड की संपत्ति एक नेता है नासिक में सिनेमा का टिकेट ब्लेक करता था बीस साल पहले आज उसकी पच्चीस हजार करोड की संपत्ति इतनी इतनी संपत्ति बनाई है एक एक नेता और ये नेता अकेले नहीं है, अधिकारी भी है इस लूट में मेरा जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ आपका पडोस में उत्तर प्रदेश में एक अधिकारी हुआ उसका नाम अखंड प्रताप सिंग आईएस अधिकारी था चीफ सेक्रेटरी था उसके घर में जब छापा पड़ा तो चार सो असी करोड रुपई की संपत्ती मिली और CBI ने जब छापा मारा तो ये बताया गया कि ये उसका एक घर है ऐसे बीस घर हो और है एक घर में चार सो असी करोड निकला अब वो अधिकारी जब से I.A.S. बना उस दिन से उसकी तनखा मैंने जोड़ी उसने 36 साल नौकरी की यूपी केडर में I.A.S. आफिसर आखरी नौकरी जब उसकी थी तो उसकी तनखा थी 90,000 रुपई कुल मिला कर तो 90,000 रुपई महीने से मैंने सब जोड़ डाला तो कुल जो धन निकलता है वो एक करोड से जादा नहीं होता और उसमें उसने बीवी बच्चे पाले घर चलाया, अपने बच्चों को पढ़ाया लिखाया, कुछ तो खर्च हुआ होगा ये थोड़ी है कि सारी बच्चत हो गई होगी तो 20, 25, 50 लाग खर्च भी हुआ होगा तो 480 करोड कहां से आया सीधी सी बात है लूट में से आया घूस में से आया भरष्टा चार से आया ऐसे हमारे देश में ये जो अखंड प्रताप सिंग और जिन तीन लेताओं का मैंने नाम लिया ऐसे 80,000 लुटे रहे हैं जो सफेद पोश हैं और लूट रहे हैं इस देश को कहीं लोग सवा में बैठे हैं कहीं विधान सवा में बैठे हैं कहीं मंत्री बने हुए हैं कोई सेक्रेटरी बना हुआ है हैं सब लुटे रहे अब मुझे दुख इस बात का है कि पहले इस देश में माधो सिंग नाम का एक डाकू था मोहर सिंग नाम का एक डाकू था जालिम सिंग नाम का एक डाकू था ये माधो सिंग, मोहर सिंग, जालिम सिंग लूटते थे, किसी गाउं में चले गए, जमीदार को लूट लिया, किसी गाउं में चले गए, पैसे वाले को लूट लिया, लेकिन वो इतने भले थे, कि जमीदारों से पैसा लूट कर गरीब लड़कियों की शादी में दे दिया करते थे, ये ठीक है, वो लूटते थे, ले करती थी बस पुलिस उनके पीछे रहती थी जनता तो सम्मान करती थी अब मुझे लगता है कि मादो सिंग मोहर सिंग जालिम सिंग से बड़े लुटे रहे तो ये हरामी है जो लूट लूट के विदेशी बैंकों में भर रहे हैं और किसी गरीब की वेटी की शादी ये नहीं कराते किसी की मदद नहीं करते उल्टा लोगों से चीन चीन के अपना खजाना भरते रहते तो मैं तो कहता हूँ ये मादो सिंग मोहर सिंग मरे थोड़ी है उनी की आत्मा इन में प्रवेश कर गई है और ज़्यादा खराब तरीके से प्रवेश कर गई है ये तो लूट लूट के विदेशी बैंकों में जमा करते हैं कम से कम डाकू मादो सिंग का स्विस बैंक अकाउंट नहीं था डाकू मोहर सिंग का स्विस बैंक अकाउंट नहीं था इन हरामियों के तो विदेशी बैंकों के खाते हैं यहां से पैसा ले जाके वहां रखते हैं ऐसी इस्थ अब हमको समझ में आता है आजादी के 62 साल हो गए देश का विकास क्यों नहीं हो रहा है इस देश में तीन लाख गाउं है जहां बिजली नहीं आप सूचे आपके गाउं में तो नसीब अच्छा है दस घंटे बिजली आती तो है मेरा जहां जन्म हुआ उत्तर प्रदेश में वहां तो एक घंटे क्या एक मिनट बिजली नहीं आती क्योंकि बिजली ही नहीं है मेरे गाउं एक बार एक मुख्यमंत्री को मैंने शिकायत की मेरे गाउं में बिजली नहीं है तो मुख्यमंत्री ने का अच्छा मुझे मालूम नहीं है मैंने का कुछ करो तो उसने खंबे गड़वा दिये बिजली के तार उन में अभी भी नहीं है खंबे गड़े हुए अब किसी दूसरे मुख्य मंत्री को शिकायत करूँगा तो तार लगवा देगा फिर बिजली कब आएगी वो हो सकता है पंच वर्षी योजना खतम होते होते आए ऐसे तीन लाख के आसपास गाओं जहां बिजली नहीं धाई तीन लाख गाओं में चलने के लिए सड़क नहीं धाई तीन लाख गाओं में कोई डॉक्टर नहीं कोई हॉस्पिटल नहीं पीने का पानी नहीं और तो क्या बात करें हमारे देश में 21 करोड परिवार रहते हैं मात्र 7 करोड परिवारों को पीने का पानी मिलता है बाकी को तो पीने का पानी भी नहीं और उससे भी बड़े दुख और अफसोस की बात ये है कि 14 करोड परिवार इस देश में ऐसे हैं जहांकि माताओं बेहन बेटियों के लिए संडास घर की व्यवस्था नहीं है उनको सड़क के किनारे बैठकर अपने देनिक जीवन की जरूरत को पूरा करना पड़ता है शरम की बात है आजादी के 62 साल में ये इस तेश में होता है क्या हुआ विकास क्यों नहीं हुआ पैसे लूटे गए विकास के विकास होगा कहां से और कितने पैसे लूटे जाते हैं आप अंदाजा लगाना चाहें तो केंदर सरकार हर साल हमसे टैक्स के रूप में जो लूटती है वो सवा 6 लाख करोड रुपए हर साल आपको मालूम है केंदर सरकार टैक्स लगाती है आपके उपर उसमें से सवा 6 लाख करोड वो ले लेते हैं फिर 31 राज्ये हैं इस देश में मद्यपरदेश, उत्तरपरदेश, राजिस्थान, पंजाब, हर्याना 31 राज्यों की राज्ये सरकारें हर साल 12 लाख करोड लूटती हैं हमसे और फिर मिनिसिपल कॉर्पोरेशन चलते हैं, नगर पालिका, नगर परिशद, वो अलग से टैक्स लेते है नगरपालिकाओं का टेक्स अलग है राज्य सरकार का टेक्स अलग है केंद्र सरकार का अलग है तीनों इस तर पर टेक्स के रूप में एक साल में बीस लाख करोड रुपए लूट लेते हैं अगर इमानदारी से ये बीस लाख करोड रुपए विकास के लिए खर्च किया जाए तो इस 20 लाग करोड के धन से इतना सोना आता है कि गाउं की एक-एक सडक सोने से बनाई जा सकती है एक-दो साल में ही देश सोने की चुड़िया हो सकता है इतनी बड़ी रकम है लेकिन राजीव गांदी कहा करते थे कि इस 20 लाग करोड का 85 प्रतिशत लुट जाता है 1984 और अब 90 प्रतिशत लुट जाता है 2009 में इसका माने सिर्फ 2 लाग करोड रुपिया एक साल में विकास के लिए खर्च होता है बाकी 18 लाग करोड की लूट हो जाती है हर साल ये धन कौन देता है 20 लाग करोड का आप देते हैं मैं देता हूँ कैसे देते हैं मैं उधारन से बताता हूँ मेरे हाथ में एक पैन है ये आप खरीदो व्यावरा में किसी भी दुकान से ये पैन खरीदोगे 10 रुपए से कम में नहीं मिलेगा हो सकता है 12 रुपए में मिले हो सकता है 15 10 से कम तो ये नहीं ही मिलेगा आपको मालूम है ये 10 रुपए में जो पैन आप खरीदते हैं इसको बनाने वाली एक कमपनी है बंबई में उस कमपनी के मालिक के साथ एक बार मैंने खाना खाया उसको मैंने पूछा कि भाई ये आपकी फैक्टरी में पैन बनता है आप कितने रुपए में ये बनाते हो और बाजार में हमको ये दस रुपए से कम में नहीं मिलता तो उसने का आपको क्या करना मैंने का मुझे जानना है कि लूट कितनी हो रही है ये बनता कितने का है तो ये पैन जब फैक्टरी में बनता है तो उसकी जो लागत आती है उसको अंग्रेजी में कहते हैं कॉस्ट आफ प्रडक्शन उत्पादन की लागत और ये जो टेक्स के लोग है न इंकम टेक्स, सेल्स टेक्स वाले ये उसको कहते हैं एक्स फैक्टरी प्राइस फैक्टरी में बनने की कीमत कुल कीमत तो ये पैन उसने बताया फैक्टरी में बनता है डेड़ रुपए का मैं पूछा वो डेड़ का भी हिसाब बताओ तो उसने का ये इसके उपर जो प्लास्टिक का कब कबर है न ये 70 पैसे का है 70-75 पैसे इसके अंदर की जो रिफिल है वो 60-70 पैसे की और फिर इसका ये जो बना है स्टील का ये 10 पैसे का लगवग 1.5 रुपए का ये पैन बन जाता है मैं उसको पूछा तुम मुनाफ़ा कितना लेते हो उसने का 50 पैसा तो दो रुपए का होगा अब ये दो रुपए का पैन आपको 10 रुपए में मिलता है क्योंकि 8 रुपए इस पर टैक्स लगता है और इस पर केंद्र सरकार का टैक्स अलग लगता है राज्य सरकार का अलग लगता है माने एक पैन खरीदा सरकार ने आठ रुपई लूट लिया आपसे इस पहन और एक उदारन देता हूँ मेरे हाथ में एक घड़ी है ये घड़ी टाटा कंपनी की है टाइटन एक बार मैं इस फैक्टरी में भाशन देने गया था टाइटन की फैक्टरी में वहाँ के एक मैनेजर को मैंने पूछा ये घड़ी मैंने बजार से खरीदी है पाँचसो सत्तर रुपई की आई और इसको खरीदे हुए दस साल हो गया तो मैं पूछा भईया ये घड़ी कितने की बनती है आपके हाँ तो उसने का घड़ी की एक्स फैक्टरी प्राइस है सत्तर रुपया और मैंने खरीदी ये पाँचसो सत्तर रुपई ऐसे लूटा है कैसे लूटते हैं आपको टैक्स के रूप में और एक उधारन देता हो ब्यावरा में आप घर बनाओ घर बनाने के लिए सीमेंट खरीदोगे सीमेंट का एक पचास किलो का पैकेट आप खरीदोगे कितने का आता है दाई सो रुपई का आपको मालूम है दाई सो रुपई का जो सीमेंट पैकेट आप खरीदते हो वो factory में 66 रुपई में बनता है लोहा खरीदो आप घर बनाने के लिए एक किलो लोहा मिलेगा पचास रुपई का और एक किलो लोहा फरेक्टरी में bारे रुपई का बनता है कुछ भी खरीदो आप इस देश में उस पर tax है बिना tax की कोई चीज अब इस देश में नहीं है अंग्रेजों के जमाने में एक चीज थी जिस पर tax नहीं था वो नमक इन काले अंग्रेजों ने नमक पे भी tax लगा दिया अब नमक भी बिना tax के नहीं है नमक बनता है समुद्र के पानी से जिसमें कोई खर्चा नहीं है सूरज की दूप, समुद्र का पानी, पानी सूख जाता है, नमक रह जाता है वो नमक 15-20 पैसे किलो में सबको मिल सकता है वो विक रहा है 15 रुपई किलो लूट रहे हैं आप कोई भी चीज बजार से आप खरीदें, टैक्स ही टैक्स हैं उसमें और कितने टैक्स हैं, 64 तरह के टैक्स हैं इस देश में दो टैक्स हैं, वो डाइरेक्ट हैं, इंकम टैक्स और कॉर्परेट टैक्स बाकी 62 तरह के टैक्स इंडाइरेक्ट हैं इतने टेक्स हम देते हैं सरकार को ये पैसा इकठा होकर 20 लाख करोड होता है इस में से 18 लाख करोड लूट लेते हैं नेता और अधिकारी 2 लाख करोड विकास पे खर्च करते अब 2 लाख करोड रुपया खर्च किया जाए 115 करोड की आबादी पर तो एक आदमी पर कितना निकलेगा साल का खर्चा कुछ 100 रुपय का निकलता है और वो लगबग 500-700 रुपय निकलता है अब एक आदमी पर साल के विकास का 500-700 रुपय खर्चो तो क्या होगा उसमें इतनी महगाई के जमाने में ऐसे लूट हो रही है हमारे देश की तो हम लोगों ने एक संकल्प लिया है और वो संकल्प ये है कि जैसे अंग्रेजों की लूट बंद करने के लिए करांतिकारियों ने इस देश में अभयान चलाया था वैसे ही इन काले अंग्रेजों की लूट को बंद करने के लिए हमने ये भारत स्वाविमान नाम का अवयान चलाया और हम इसमें कुछ काम करना चाहते है उसमें से एक काम ये करना चाहते है कि ये जो लूट रहे हैं पैसे को ये पैसा भारत के बाहर नहीं जाना चाहिए और ये लूट बंद होनी चाहिए तो आप बोलेंगे कैसे हो सकती है हमने इसके लिए सरकार के सामने दबाव डालना शुरू किया है और भारत सरकार को ये कहा है कि जल्दी से इस देश में एक कानून बना दो कि जो भी लूट करेगा ब्रश्टा चार करेगा घूस खोरी करेगा रिश्वत खोरी करेगा और पकड़ा जाएगा तो तीन महिने के अंदर उसको फांसी की सजा होनी ही चाहिए उसके लिए दूसरी कोई मुरब्बत तीन महिने में उसको फासी की सजा हो नीचे और फासी उसको जेल के अंदर नहीं दी जाएगी चौराहे पर बिजली के तारों से लटका के उल्टा नीचे आग जला के और उसमें मिर्ची का पाउडर जोग के तब उसको मरने देंगे जब इतनी सक्स सजा होगी तब भूस खोरी रिश्वत खोरी इस देश में खतम होगी नहीं तो नहीं होगी दुनिया में कई देश हैं आपको मालूम है जहां रिश्वत लो तो गोली मार देते हैं सीदे अभी थोड़े दिन पहले चीन में एक दुरगटना हो गई थी कुछ अधिकारी पकड़े गए रिश्वत लेते हुए उन अधिकारियों को 90 दिन नहीं हुए उसके पहले चौराहे पे खड़े करके सब को गोली मारी गई थी लोगों को दिखा के कि तुम देख लो अगर तुम ये करोगे तो ऐसे ही तुम को मारी जाए तो ब्रष्टाचारियों को फासी की सजा होनी ही चाहिए हमारे देश में आज मुश्किल किया है ब्रष्टाचारी एक तो पकड़े नहीं जाते पकड़ जाएं तो जिंदगी भर जेल के बाहर रहते हैं कभी उनको कोई सक्त सजा नहीं मिलती आप देख लो मंत्री बन्बन के मुख्यमंत्री बन्बन के साशन चलाते रहते हैं जिन्होंने करोडों रुपई लूटे हैं इस देश के मुकदमे भी चल रहे हैं रिष्टाचारियों को फासी की सजा होनी चाहिए इस से कम ने और दूसरा इस बात के लिए हम प्रयास कर रहे हैं कि 62 साल में जो लूट लिया है इन्होंने 110 लाक करोड और विदेशी बैंकों में रख लिया है इसको वापस लाना है क्योंकि ये देश का पैसा है आपका पैसा है मेरा पैसा है आप पूछेंगे क्या ये वापस आ सकता है आ सकता है इसको वापस लाने के चार रास्ते हैं पहला रास्ता ये है कि हम भारत की संसत से कानून बनाएं कानून बनाकर इस पैसे को राश्ट्रिय संपत्ती घोशित कराएं अभी ये पैसा जो है विदेशी बैंकों में जमा है नेताओं की व्यक्तिगत संपत्ती के रूप में हम चाहते हैं कि ये पैसा हो भारत की राश्ट्रिय संपत्ती के रूप में उसके लिए संसद में एक कानून बनाना है वो कानून ये होगा कि 15 अगस 1947 के बाद इस देश में से जितना भी धन लूटा गया है वो भारत की राश्विय संपत्ती है संसद में ये प्रस्ताव आएगा और ये प्रस्ताव जब संसद में आएगा तो इस पर बहस होगी बहस के समय आप भी देखना मैं भी देखूंगा कौन-कौन हरामी नेता इसका विरोध कर रहा है आप ये देखने जो विरोध करेगा पक्की बात है हरामी नमबर एक वो ही है पैसा उसी का है खाता उसी का है विदेशी बैंक को नहीं तो विरोध क्यों करेगा तो पता चल जाएगा किस-किस के खाते हैं और हमारी एक तैयारी है वो ये कि अगर वरतमान संसद ये कानून पास नहीं करेगी तो हम नई संसत बनाकर ये कानून पास करवाएंगे बरतमान संसत के बैठे हुए जो MPs जो ये काम नहीं करेंगे तो नए लोगों को चुनकर हम लोग समा में लेके जाएंगे कम से कम साड़े 300 से 400 और उनकी ताकत पर ये काम करवाएंगे ये हमारी तैयारी है और विदान सभाओं के लोग विरोध ना करें उसके लिए भी हम तैयारी कर रहे हैं कि जो MLS विरोध करेंगे उनको हटा कर दूसरों को चुनकर लाएंगे इस तेश की लोग सभाएंगे एक और रास्ता है हमारे पास वो रास्ता ये है कि भारत का जो सुप्रीम कोट है सुप्रीम कोट में हम एक मुकदमा करना चाहते हैं एक तो अभी हो गया है एक और करना है मुकदमा किस बात का एक बार सुप्रीम कोट ने हमारे देश में एक फैसला दिया था नरसिम्मा राओ इस देश के प्रधान मंत्री थे उनके जमाने में एक यूरिया घोटाला हुआ था उसमें 133 करोड रुपए यूरिया खरीदने के लिए दिये गए यूरिया नहीं आया पैसे दे दिये जाँच की गई तो पता चला वो पैसे स्विस बेंक में जमा हो गए और नरसिम्मा राओ के बेटे के खाते में जमा हो गए तो सुप्रीम कोट ने आदेश किया कि उस खाते को जब्त किया जाए जिसका खाता है उसको गिरफतार किया जाए तो नरसिम्मा राओ के बेटे की गिरफतारी हुई उसको जेल में डाला गया वो आज भी जेल में है और उसका खाता जब किया गया सुट्जर लेंड से उसमें 133 करोड रुपए निकला वो सारा पैसा सुट्जर लेंड ने भारत में वापस मंगा लिया हम सुट्जर लेंड को यह हमारे सुप्रीम कोट को हम यह कहना चाहते है कि अगर यूरिया घोटाले का पैसा भारत वापस आ सकता है तो चारा घोटाले का भी आ सकता है बोफोर्स गोटाले का भी आ सकता है सभी गोटालों का पैसा आ सकता है और ये सारा पैसा मिलकर 110 लाक करोड रुपए है तो सुप्रीम कोट इस पैसे को वापस मंगा सकता है एक और तरीका है इस पैसे को वापस मंगाने का वो तरीका है सुड़्जर लेंड के खिलाफ अंतर राष्ट्री अदालत में मुकद्मा किया जाए बहुत बेईमान देश है बता है बेईमानी क्या करते हैं पैसा जमा कराते हैं उस पे ब्याज नहीं देते उल्टा जमा कराने वालों से सर्विस चार्ज लेता है सुड़्जर लेंड की सरकार क्या करती है वो पैसे को वो ब्याज पर किसी और को दे देते हैं और उस में से खूब मुनाफ़ा कमाते हैं और भारत को कुछ नहीं मिलता ये बेईमानी है इसके खिलाफ हम अंतराश्री अदालत में जा सकते हैं और मुकदमा हो सकता है और उस मुकदमे को करने के लिए पचास देश तयार हैं क्योंकि कई देशों का पैसा सुइस बैंक में है उन सबको साथ लेकर हम ये मुकदमा लड़ना चाहते हैं और इस पैसे को लाना चाहते है तो ये पैसा वापस लाना है और इस लाये हुए पैसे से देश की गरीबी को मिटाना है आप बोलेंगे गरीबी कैसे मिटेगी उसका हमने पूरा हिसाब निकाला कि 110 लाग करोड में से 50 लाग करोड का खर्चा करें तो पूरे देश के गरीबों को करोड़ पती बना सकते हैं पूरे देश के गरीबों को करोड़ पती बना इतना हमारे पास पैसा हम क्या चाहते हैं ये पैसा जब वापस आएगा तो इससे देश के गाउं में उद्योग और रोजगार की व्यवस्था करने है क्योंकि कोई भी आदमी गरीब है इसका माने बेरोजगार है काम नहीं है उसके पार उसको रोजगार दे दो गरीबी कम हो जाएगी तो रोजगार मिलते गरीबी कम होती है तो हर आदमी को काम मिलना चाहिए इस देश में और जहां वो रहता है उसी गाउं में काम मिलना चाहिए ये नहीं कि गाउं छोड़कर उसको शहर आना पड़े रोजगार की तलाश में जहां जनम हुआ जिस गाउं में बड़ा हुआ उसी गाउं में रोजगार उसको मिलना चाहिए तो क्या ये संभव है ये संभव है क्या ऐसे संभव है भारत में दो लाख ऐसे गाउं है जहां कपास पैदा होती है रुई, दो लाख गाओं, इन दो लाख गाओं में जहां कपास पैदा होती है, वहाँ चर्खा चलाया जा सकता है हर घर में, चर्खा वही जो गांदी जी चलाते थे, उसको चलाने में बिजली नहीं लगती, बिना बिजली के चल सकता है, उस चर्खे से सूत बनता है, वो सू भादी का कपड़ा बनाना ये दो लाख गाउं में संभव है आराम से दो लाख गाउं के करोडों परिवारों को ये रोजगार हम दे सकते हैं और इसका मैंने हिसाब निकाला कोई भी साधरन व्यक्ति एक दिन में आठ घंटे अगर चरखा चलाए तो सौ से डेड़ सो रुप ये रोज कमा सकते हैं आठ घंटे चरखा चलाके हर परिवार को रोजी रोटी की व्यवस्था हो सकते हैं अब आप बोलेंगे कि ये दो लाख गाउं में खादी बनेगी तो सही खरीदेगा कौन हम खरीदेंगे ना आप खरीदेंगे मैं खरीदूंगा हम इंदुस्तान के लोगों से अपील करेंगे कि जिन्दगी में कम से कम एक कपड़ा खादी का जरूर खरीदो ताकि ये दो लाख गाउं के बेरोजगार लोगों को काम मिले एक छोटी सी बात आपको मैं समझाता हूँ मेरे जैसे भारत में एक करोड लोग हैं जो खादी पहनते हैं जिन्होंने गांदी जी के सपनों का भारत बनाने का संकल्प लिया हुआ जो गांदीवादी हैं वो खादी पहनते हैं आप जानते होंगे बहुत सारे अपने देश के जो आज़ादी के आंदोलन के आज भी जिन्दा हैं जो करांतिकारी वो खादी ही पहनते हैं बले मोटी खादी पहनेंगे लेकिन पहनते हैं ऐसे एक करोड लोग हैं उन एक प्रवाव लगाया कि 1 करोड लोग अगर खादी पहनते हैं तो 15 लाक लोगों को काम मिलता है अगर 100 करोड लोग खादी पहनने लगें तो 15 करोड लोगों को रोजगार तो खादी से ही मिल सकता है हम ये टेरलीन टेरीकॉट जो पहनते हैं न ये अपने देश का कपड़ा नहीं है ये टेरलीन टेरीकॉट सब विदेशों से आयात होता है पेट्रोलियम प्रॉडक्ट उसमें से बनता है और ये टेरलीन टेरीकॉट पहनते तो इसमें गर्मी बहुत लगती है अंदर ये शरीर को पसीना पसीना कर देता है इसकी जगे खादी पहनने लगें तो पसीना सूख जाता है गर्मी भी कम लगती है खादी का कपड़ा गर्मी में ठंडा होता है जाडे में गरम होता है और खादी पहन कर 7,32,780 करांतिकारियों ने अपनी जान दे दी तो हम खादी क्यों नहीं पहन सकते हम कुर्ते पजा में खादी के ले सकते हैं दोती कुर्ता खादी का ले सकते हैं तौलिया खादी का ले सकते हैं घर में ये बैड कवर शीट होती है न ये खादी की हो सकती है ये खादी का हो सकता है परदे खादी के हो सकते कुछ नहीं तो साल में 244 रूमाल अगर खादी के खरीद ले तो करुडों लोगों को रोज़गार मिल सकता है इस देश तो बनाएंगे गाओं वाले खरीदेंगे हम और मैंने इसके लिए अंतरास्वी बजार में बहुत ज़ादा अब भ्यास किया तो पता चला दुनिया का हर देश खादी खरीदने को तैयार है बेचने वाला कोई नहीं अमेरिका और यूरोप में मालूम है सूती कपड़ा सबसे अच्छा मानते लेकिन खादी का मिले तो वो और अच्छा मानते लेकिन कोई देने वाला नहीं है क्योंकि बनती नहीं है अगर भारत के गाओं गाओं में खादी बनने लगे दुनिया भर में बिकेगी और घरों में किसानों के सीधे पैसा आएगा जो कपास पैसा करेंगे जो चर्का चलाएंगे जो सूत बनाएंगे बेरोजगारी इससे खतम होगे दूसरा हम क्या चाहते हैं हर गाउं में सरसों पैदा होती है तिलहन पैदा होता है तो हर गाउं में तेल पैदा हो सकता है सरसों का तेल, तिल का तेल, नारियल का तेल, मुंफली का तेल ये सब तेल गाउं में पैदा होकर डबे में भरके शहर में बिकने को जा सकते हैं और एक साल में भारत में 56,000 करोड रुपए का तेल बिकता है इतने तेल पर 50,000 गाओं में रोजगार लोगों को मिल सकता है जो तेल बना कर हमें दे आप बोलेंगे तेल मिल तेल मिल हम छोटी लगा सकते हैं जो कोलू जैसी होती थी पहले जो बिना बिजली के भी चल सकती है और जिन गाओं में बिजली है वहाँ बिजली की भी लगा सकती है और मैंने तो ये जानकारी ली प्रयोक शाला में जाँच करवा के कि बिजली की तेल मिल से जो तेल निकाला जाता है और बेल के द्वारा कोलू चला कर जो तेल निकाला जाता है उसमें बेल वाले कोलू के तेल की क्वालिटी हजार गुनी जादा है बिजली के मिल की क्वालिटी से और अब मुझे पता चला कि हमारे पुराने पुर्खे वो कोलू का तेल खाते थे किसी को heart attack नहीं आता था किसी को diabetes नहीं होती थी किसी को blood pressure नहीं था किसी को sugar नहीं थी किसी को hemorrhage नहीं होता था क्योंकि वो तेल खाने से HDL बढ़ता था और HDL बहुत जरूरी है जो शरीर का जादा बढ़े LDL और VLDL खतरनाक है जो नहीं बढ़ना चाहिए ये LDL VLDL बढ़ता है मिल के तेल से, मशीन के तेल से तो गाउं गाउं ये कोलू का तेल निकाल के बैलों की मदद से बहुत बड़ा व्यापार चल सकता है, रोजगार मिल सकता है ऐसे ही एक तीसरा उधारन देता हूँ भारत में 90 हजार गाउं हैं जहां आलू पैदा होता है और वो आलू का चिप्स बन सकता है और वो चिप्स बजार में बिक सकता है अभी हम बजार से चिप्स खरीदते हैं पंद्रे रुपए का एक पैकेट आता है और पंदे ग्राम चिप्स निकलता है मने हजार रुपए किलो चिप्स बिकता है और बीस रुपए किलो आलू बिकता है तो आलू बेचने में फाइदा नहीं, चिपस बेचो ना तो 90 अजार गाउं में चिपस बनाने का काम, हमारी माताइँ बेहने कर सकती है सब घर की माताओं को चिपस बनाना आता है, वो बेचने के लिए हम सब लोग शहर में मदद कर सकते है ऐसे ही भारत के 60-65 अजार गाउं में टमाटर पैदा होता है तो टमाटर की चटनी गाउं में बन सकती है और पैकेट में भरके शहर में बिक सकती है हमारे गाउं में जो पैदा होने वाली चीजें हैं गेहूं पैदा होता है भारत के 2.5 लाग गाउं में हर गाओं में गेहूं का आठा निकाला जा सकता है और आठे को पैकेट में बंद करके शहर में बेचा जा सकता है तो रोजगार गाओं में खड़ा करना है ताकि गाओं के हर आदमी को अपने ही इस्थान पर काम मिले उसको शहर जाकर किसी की नौकरी नहीं करनी पड़े और ये रोजगार का काम खड़ा करने के लिए थोड़े से पैसे चाहिए वो स्विस बेंक के आएंगे तो उसमेंसे हम खर्च करना चाहते हैं उसी मेंसे हम और पैसा खर्च करना चाहते हैं इसकूल बनाने के लिए हर गाओं अभी भारत के 50% बच्चे हैं जो पढ़ नहीं सकते क्योंकि उनके लिए इसकूल की व्यवस्था नहीं तो उन सब बच्चों के लिए गाओं में इसकूल खोले जा सकते फिर हमारे गाओं में सडक नहीं है सडकें बन सकती है पानी की व्यवस्था हो सकती है बिजली की भी व्यवस्था एक लाख से ज़्यादा गाओं में हम कर सकते हैं एक छोटा छोटा पावर प्लांट लगाएं एक मेगा वाट का साड़े चार करोड में लग जाता है साड़े चार लाग करोड में एक लाख पावर प्लांट लग सकते हैं और एक पावर प्लांट से चार-पाँच गाउं को बिजली आराम से मिल सकती है मने हर गाउं बिजली से जग मगा सकता है साड़े चार लाग करोड के खर्चे में और हमारे पास 110 लाग करोड है साड़े चार लाग करोड़ खर्च करना कौन बड़ी बात है मैंने तो एक दिन सारा हिसाब निकाल लिया तो पचास लाग करोड़ का कुल खर्चा होगा और हर गाओं में सारी व्यवस्थाइं हो जाएंगी बिजली की सिक्षा की चिकितसा की पानी की रोजगार की व्यापार की सारी व्यवस्थाइं 50 लाग करोड में हो जाएं तो भी 60 लाग करोड बचेगा हमारे पास उस बचे हुए पैसे को बैंक में जमा कर दो एक साल का ब्याज 10 प्रतिशत का आएगा तो 6 लाग करोड का ब्याज मिल जाएगा उतने ब्याज से देश का हर साल बजट हम बना सकते हैं किसी से टैक्स लेने की कोई जरूरत नहीं है और टैक्स के माद्यम से जो लूट हो रही है उसको पूरा बंद करा सकते हैं हम चाहते हैं कि किसी से टैक्स ना लिया जाए और तो भी देश चले बिना टैक्स के अब बिना टैक्स के देश चलेगा तो कैसे स्विस बैंक के पैशे से ब्याज मिले उस से ही देश का विकास करो टैक्स की जरूरत क्या और टैक्स अगर हम खतम करेंगे तो परिणाम जानते हैं किया होगा केंद्र सरकार के सारे टैक्स खतम कर दे महंगाई सत्तर प्रतिशत कम हो जाएगी इस देश सत्तर प्रतिशत इसका मोटा हिसाब बताता हूँ जो चीज अभी सौ रुपई में आप खरीदते हैं वो तीस रुपई में मिल जाएगी जो दो सो में खरीदते हैं वो साट रुपई में मिल जाएगी आप हर चीज सस्ती हो जाए पैसे कहां से लाएंगे ये नेताओं ने जो लूटा है उसी मेंसे इस पैसे का इस्तेमाल करके हम करना चाहते हैं लोगों से हमें लेने की कोई जरुर्त नहीं है, इतना पहले ही लूट लिया है नेतावों ने उसी से देश का काम हो सकते और एक फाइदा होने वाला है कि हम जब tax खतम करेंगे तो सबसे पहले income tax खतम करना चाहते है income tax खतम करने का फाइदा क्या होगा देश में कुछ पैसा ऐसा है जिसको काला धन कहते है black money ये वो पैसा है जिस पर income tax नहीं दिया गया हम income tax हटाना चाहते हैं तो सारा धन सफेद हो जाएगा और जो धन सफेद होगा वो बाजार में आ जाएगा तो 36 लाख करोर रुपए का काला धन बाजार में आ जाएगा और इतना पैसा अगर हमारे पास आता है तो हमको दुनिया में किसी देश से भीक लेने की जरूरत नहीं है दान लेने की जरूरत नहीं है हमारे देश का विकास हम उसी पैसे से कर सकते हैं फिर हम exercise duty हटाएंगे sales tax हटाएंगे सारे tax हटाकर इस देश की जनता को आराम का और सुख का जीवन जीने को मिले वो काम हम करना चाहें इसी के लिए ये भारत स्वाविमान अभ्यान हमने चलाया इस अभ्यान में और एक दो काम हम करना चाहते हैं हमारे देश की जो सिक्षा व्यवस्था है ना इसका सबसे बड़ा दोश ये है कि पूरी सिक्षा व्यवस्था आजकल अंग्रेजी में है अंग्रेजी विदेशी भाषा है अंग्रेज आये थे तो अंग्रेजी आई अब अंग्रेज चले गए तो अंग्रेजी क्यों चलनी चाहिए और यह अंग्रेजी विदेशी भाषा है हमको आती नहीं है हमारे देश के विद्यारतियों को आती नहीं है मार मार कर हम उनको सिखाते हैं फिर भी नहीं आती है क्योंकि विदेशी भाषा है क्यों आनी चाहिए मैं तो लोगों से सीधे सीधे कहता हूँ कि हम जितना मार मार के बच्चों को अंग्रेजी सिखाते हैं उतना कोई अंग्रेज अपने बच्चों को मार मार के हिंदी नहीं सिखाता कभी जब वो हिंदी नहीं सिखाते हम अंग्रेजी क्यों सिखा रहे हैं हमको ऐसी गलत फेहमी हो गई है जपान में जपनीज चलती है, चीन में चाइनीज चलती है, डेनमार्क में डेनिज चलती है, नीदरलेंड में डच चलती है, सभी देशों में उनकी मात्र भाशाएं चलती है, अंग्रेजी सिर्फ उन देशों में चलती है, जो अंग्रेजों के गुलाम थे, जैसे आस्ट्रेलिया, जैसे न्यूजिलेंड, जैसे कनाडा, जैसे अमेरिका, वेस्ट इंडीज, स्कॉटलेंड, आयरलेंड, ये सब अंग्रेजों के गुलाम देश, इसलिए अंग्रेजी चलती है जो देश अंग्रेजों के गुलाम नहीं, कहीं अंग्रेजी नहीं चलती तो अंग्रेजी दुनिया की भाषा नहीं है, 14 देशों की भाषा और दुनिया में सबसे खराब और रद्दी और मूर्खता की भाषा है, तो ये अंग्रेजी ही है इस भाषा का कोई सिर और कोई पैर नहीं है मैं आपको कुछ उदारण दूँ अंग्रेजी भाषा कैसी मूर्खों की भाषा है एक शब्ड अंग्रेजी में उसका नाम है पुट उसकी स्पेलिंग है पी उटी पुट तो बी उटी बुट होना चाहिए कि नहीं लेकिन कहते हैं नहीं बी उटी बट तो पी उटी पट होना चाहिए सी उटी कट बी उटी बट तो पी उटी पट क्यों नहीं होना चाहिए बताए और अगर पी उटी पुट तो बी उटी बुट और सी उटी कुट क्यों नहीं होना चाहिए अंग्रेजों के पास इसका कोई जवाब नहीं कहीं यू उ हो जाता है कहीं आ हो जाता है ऐसा होता है दुनिया में कभी कहीं आ कहीं उ या तो आ कर लो या उ कर लो दोनों में से एक कर लो उसको कितने मूर्खता की भाषा है ये अंग्रेजी और एक उधारन देता हूँ आपको अंग्रेजी में एक शब्द है chemistry तो उसकी spelling क्या है C-H-E-M-I-S-T-R-Y तो C-H-E यहाँ पे का है chemistry मने का तो अंग्रेजी में एक और दूसरा शब्द होना चाहिए कोपड़ा, C-H-O-P-A-R-E उसको कहते हैं चोपड़ा तो C-H-O-P-A-R-E अगर चोपड़ा है तो C-H-E-M-I-S chemistry होनी चाहिए और C-H-E-M-I-S अगर chemistry है तो C-H-O-P-A-R-E कोपड़ा होना चाहिए कोई उत्तर नहीं है अंग्रेजीों के पास कहीं C-H का है, कहीं चा है चा कहां है, का कहां है, कुछ हिसाब भी नहीं है उसका और कहीं कहीं C का हो जाता है, कहीं C सा हो जाता है एक शब्द होता है S-U-N आप क्या बोलते हैं? सन ठीक है? और एक शब्द है S-O-N सन, उसको क्या बोलते हैं, सन, एक सोन होना चाहिए, एक सन होना चाहिए, S.O.N. सोन, S.U.N. सन, S.O.N. को भी सन कह रहे, S.U.N. को भी सन कह रहे, मूर्ख हैंगे नहीं, कुछ और छोर नहीं इस भाषा, और इस भाषा में हम फस गए, मूर्खों बन के, और हम ऐसे फसे, ना तो अंग्रेज रहे, ना हिंदुस्तानी रहे, बीच के खिचड़ी हो गए हम सब, अंग्रेजी पढ़ने वाले लोगों का क्या बुरा हाल है इस देश में, मैं कभी कभी किसी के घर जाता हूँ, थोड़ी अंग्रेजी जिनोंने पढ़ ली है, वो कैसे मूर्ख होते हैं, उधारन देता हूँ, उनके घर में नाम कैसे होते हैं, पिता जी का नाम रामदयाल, माता जी का नाम गाइत्री देवी, बेटे का नाम टिंकु, अब रामदयायल और गाहित्री देवी दोनों का टिंकू कहां से आ गया ये तो दोनों स्वदेशी है रामदयायल और गाहित्री वो टिंकू विदेशी कहां से आ गया और उनको मैं पूछता हूँ टिंकू नाम क्यों रखा बस रख लिया कुछ अर्थ मालू में टिंकू का टिंकू का अर्थ होता है आवारा लड़का जो अपने बाप की न सुने मा की न सुने वो टिंकू होता है अंग्रेजी में और हमारे अच्छे खासे आग्याकारी बेटे को बोल बोल के टिंकू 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 आवारा बना रहे हैं ऐसे मूर्ख लोग हैं कुछ-कुछ घरों में जाता हूं तो बच्चों के नाम कैसे रख लेते हैं डबलू, बबलू, पिंटू, डिंपल, ट्विंकल, मूर्खों के मूर्ख कुछ नाम नहीं मिले आपको बबलू, डबलू, ड्विंकल, टिंपल फाल्तो नाम जिनका कोई अर्थ ने और ये अंग्रेजी पढ़े लिखे लोग कैसे मूर्ख हैं मुझे भौत उनके ऊपर दया आती है, अंग्रेजी में रॉब ज़ाडते हैं, आती तो है ने, समस्ते है ने, कुछ भी पटर पटर बोलना है, रॉब लगाना है, रॉब ज़ाडना है, कैसे बोलते हैं, किसी के घर में मैं घुसा, वो अंग्रेजी में कहता है, ओ राजीव पत्नी को मिसिस बनाने में लगे हूँ, आपको मालूम हैं, अंग्रेजी में मिसिस का अर्थ क्या होता है, इंग्लेंड में और यूरोप में एक बहुत खराब परमपरा है, अब है तो है, उसको खराब मानो अच्छा मान, परमपरा पता ही क्या है, कोई भी इस्त्री, एक पती से कभी भी संतुष्ट नहीं होती, और कोई भी पुरुष एक इस्त्री से कभी संतुष्ट नहीं होता, यह उनकी परमपरा है, एक एक पुरुष की 20-20 इस्त्रियां होती है, एक एक इस्त्री के 20-20 पुरुष होते हैं, अब एक से तो शादी करते हैं, बाकी को ऐसे ही बात क्या हो, शादी तो एक ही से होगी पत्नी तो एक ही होगी और बाकी उन्नीस इस्त्रियां वो सब मिसिस होती है मिसिस का माने होता है धरम पत्नी को छोड़ कर कोई भी इस्त्री जिसके साथ बिस्तर में रात को आप सो सकें वो मिसिस होती है और यहां अपनी धरम पत्नी को जो अकेली है इकलोती है उसको मिसिस बनाने में मूर्खों के मूर्ख लगे हुआ है कहते हैं यह हमारी मिसिस है तो मैं पूछता हूँ रियली वो आपकी मिसिस है और यह जो मिस्टर शब्द है न यह उल्टा है पती को छोड़ कर कोई भी पुरुष वो मिस्टर होता है और यहां अच्छे खासे पती को मिस्टर बनाने में सब लगे रहे हैं एक बहुत खराब शब्दे अंग्रेजी का जिसको हिंदुस्तानी बहुत बोलते हैं मैडम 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 आप बुलेंगे बता दो इसका अर्थ क्या है इंग्लेंड देश में जो वैशियाएं होती है न वैशियाएं जो शरीर बेचती है अपना ने ने सुन लो पहले तालीबाद में बजाएं जो वैशियाएं अपना शरीर बेचती हैं उनके छोटे छोटे समू होते हैं वैश्याओं के समू उस वैश्याओं के समू की जो मुख्य संचालिका होती है उसको मैडम कहते है वैश्याओं की हैड वो मैडम होती है और यहां अच्छी खासी महिलाओं को मैडम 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 दिमाग खराब कर रखा है इन मूर्खोन ना तो अंग्रेज है ना हिंदुस्तानी है बीच के खिचुडी बने है ये शब्द अंग्रेजी के क्यों बोलते हैं आप बन कर दो इन में कुछ दम नहीं अंग्रेजी ही बन कर दो कुछ उसमें दम नहीं सबसे खराब भाषा दुनिया हमारे यहां कुछ अंग्रेज लोग हैं जो अपने बच्चों को पोईम सिखाते हैं कविता नहीं सिखाते हैं पोईम सिखाते हैं और क्या पोईम सिखाएंगे एक रटा देते हैं बच्चों को पोईम जिसका अर्थ ना बच्चे जानते हैं ना माता पिता जानते हैं वो पोईम है Rain Rain Go Away Come Again Another Day Little Baby Wants To Play अब बच्चे को मैं पूछता हूँ तुमको मालूम है इसका अर्थ क्या है नहीं मालूम किसने सिखाया? मम्मा ने सिखाया तो मम्मा को पूछता हूँ आपको अर्थ मालूम है? नहीं मालूम फिर किसने सिखाया? टीचर में सिखाया टीचर को पूछो अर्थ मालूम है? नहीं मालूम फिर सिखाया क्यों? अर्थी नहीं मालूम जब उसका इसका अर्थ जानते हैं क्या है? Rain Rain Go Away बारिश बारिश तुम चली जाओ यहाँ पे कभी भी मताओ क्योंकि हमको खेलना है अब बच्चा बोल रहा है बारिश बारिश चली जाओ कभी भी मताओ मुझे खेलना है और ऐसे करोड़ों बच्चे बोल रहे हैं बारिश बारिश चली जाओ कभी भी मताओ भगवान ने ये प्रार्थना सुन ली तो हमारे बच्चे बोल रहे हैं बारिश बारिश भाग जाओ चली जाओ भगवान ने ले लिया बारिश को वापस और बारिश होई नहीं इस देश में सूखा पड़ेगा आप भूके मरेंगे मैं भूका मरूँगा ऐसी अंग्रेजी पोएम है जो हम मूर्ख अपने बच्चों को सिखा रहे हैं भारत में 60 प्रतिशत खेती बारिश पर होती है आपको मालूँ बारिश नहीं होगी किसान मरेगा हम मरेंगे इसलिए बारिश होना बहुत जरूरी है इसलिए भारत की कविता तो दूसरी होती है हमारे याँ देशी कविताएं होती है एक मराठी कविता सुना तो उसका बाद बे हिंदी अर्थ बताऊंगा मराठी कविता है येरे येरे पाउसा तुला देतो पईसा जल्दी जल्दी आओ, ज्यादा ज्यादा आओ, नहीं आओगी तो मैं पैसा देने को तैयार हूँ, लेकिन तुम आओ, क्योंकि भारत को बारिश की जरूरत है, क्योंकि 60% खेट बारिश के पानी से ही चलते हैं, इसलिए भारत की कविता में बारिश को बुलाया जाता है, वि हमताय करें हमारे बच्चों इंग्लेंड में ये कविता गाते हैं rain rain go away क्योंकि इंग्लेंड में बारिश कभी भी आती है और जब बारिश आती है तो बच्चों का खेलना कूदना बंद हो जाता है बारिश पक्की नहीं है इंग्लेंड में कभी भी आ जाती है इसलिए वो बोलते हैं बारिश बारिश मत आओ rain rain go हमको तो बारिश चाहिए तो देशी कविताएं गाओ देशी कविताएं सिखाओ बच्चों को देशी गीत गाओ देशी गीत सिखाओ बच्चों को अंग्रे जी का मोह छोड़ दो अंग्रे जी से प्रेम छोड़ दो मात्र भाषा से प्रेम करो मात्र भाषा का गौरव करो सम्मान करो तो आपका सम्मान दुनिया करेगी नहीं तो नहीं करने वाई हमारी भाषा में कोई कमी नहीं शब्दों की संख्या सबसे अच्छी अंग्रेजी में शब्द बहुत कम है हिंदी में, संस्कृत में शब्दों का भंडार है अंग्रेजी में एक शब्द है सन, S-U-N ये एक और अकेला शब्द है दूसरा सूरज के लिए कोई शब्द नहीं है अंग्रेजी संस्कृत में, हिंदी में दिनकर, दिवाकर, रवी, भासकर, मारतंड, ऐसे 84 शब्द है अंग्रेजी में एक है एक शब्द है मून, चंद्रमा, एक ही है अंग्रेजी में और हिंदी में 56 से ज़्यादा, संस्क्रिप में 56 से ज़्यादा शब्द अंग्रेजी में एक ही शब्द है water, पानी, हिंदी में पानी के लिए अनेक शब्द है समुद्र का पानी, नदी का पानी, तालाप का पानी, कुएं का पानी, पोखर का पानी, सरोबर का पानी, सब पानी के लिए अलग शब्द है अंग्रेजी में एक ही है water बहुत गरीब भाषा है अंग्रे जी शब्दी नहीं है उनके पाद अंग्रे जी कितनी गरीब भाषा है चाचा, मामा, ताउ, मौसा, फूफा सबके लिए एकी शब्द है अंकल और चाची, मामी, मौसी, ताई, फूफी सबके लिए एक है आंटी हमारे हिंदी में सभी रिष्टों के लिए अलग शब्द है तो हिंदी बहुत समरुद्ध शाली है उस हिंदी का प्रयोक करो बच्चों को हिंदी माद्यम में पढ़ो आप जो मार मार के उनको अंग्रेज बनाने की कोशिश कर रहे हैं कभी नहीं बनेंगे मैं लिख के दे देता हूँ स्टाम पेपर पर वो ना तो अंग्रेज बनेंगे ना हिंदुस्तानी रहेंगे बीच में खिचडी की तरह से लटक जाएंगे बच्चों पर बहुत तनाव होता है अंग्रेजी पढ़ने का मैंने बच्चपन में महसूस किया है कि मैं कोई बात हिंदी में एक गंटे में याद करता था तो वही बात अंग्रेजी में याद करने में छे महीना लग जाता था रटना पढ़ता था और फिर भूल जाता था फिर मार पढ़ती थी फिर पढ़ता था फिर भूलता था तो अंग्रेजी तो भूलने के लिए ही उसमें याद रखने लाइक है क्या आप बोलेंगे अंग्रेजी नहीं पढ़ेंगे तो व्यापार कैसे चलेगा दुनिया में जापान नाम के देश में कोई अंग्रेजी नहीं पढ़ता, उनका व्यापार पूरी दुनिया में चलता है, जर्मनी के लोग अंग्रेजी से नफरत करते हैं, और जर्मन लोगों का व्यापार पूरी दुनिया में है, फ्रांस वाले अंग्रेजी से नफरत करते हैं, फ्रांसीसियों का व्यापार पू हमारा व्यापार ज्यादा अच्छा चले इसलिए ये विदेशी भाषा छोड़ो ये गुलामी भाषा की अपने जीवन से निकालो इसके लिए हम भारत स्वाविमान अभ्यान चला रहे हैं और हम चाहते हैं कि सिक्षा व्यवस्था में सारा कुछ मात्र भाषा में पढ़ने और पढ़ने का काम होना चाहिए अंग्रेजी में सब बंद होना चाहिए इसी तरह से हम चाहते हैं हमारी कानून व्यवस्था सब बंद होना चाहिए हमारी कानून और नयाय व्यवस्था हमारे हिसाब से चलनी चाहिए भारत में 64 तरह की व्यवस्थाएं हैं जिनको बदलन के लिए ये भारत स्वाभिमान का अभियान हम चलाना चाहते हैं हम एक काम और करना चाहते हैं कि अंग्रेजों की गुलामी के जो प्रतीक हैं वो आजादी के बाद हमें खतम करने हैं जैसे हमारे भारत देश में बहुत सारे रोड हैं जिनके नाम अंगरेजों के नाम पर पड़े हुए है Minto Road, Lawrence Road, Carjen Road, heavy road, Benting Road, Mio Road, ये क्यों होना चाहिए अंगरेजों के जाने के बादू ? ख़तम करो ये सब नाम को कई कोलेज हमारे अंगरेजों के नाम पर है Elphinston College, Ferguson College, Minto College, Linn Littgo College, Macaulay College, क्यों होना चाहिए अंग्रेजों के नाम पर कॉले हमारे शहर भी कई अंग्रेजों के नाम पर है हिमाचल प्रदेश में एक शहर है उसका नाम है डलहोजी गुवा में एक शहर है उसका नाम है वासको डिगामा ये वासको डिगामा तो लुटे रहा था डलहुजी तो अत्याचारी था उनके नाम पर शहरों के नाम हम क्यों रखे कई सारे अंग्रेजों की मूर्तियां अभी भी इस देश में लगी हुई है बम लगा के उड़ा देना चाहिए सबको क्यों होनी चाहिए वो मूर्ति बंबई में हम जाते हैं एक बड़ा रेलवे स्टेशन है चत्रपती शिवाजी टर्मिनस वहां सारी अंग्रेजों की मूर्तियां है रे स्टेशन चर्च गेट की स्टेशन है वहां अंग्रेजों की मूर्तियां लगे हो कई हमारे देश में भवन हैं अंग्रेजों के नाम पर करजन हाउस चैथम हाउस मिंटो हाउस मियो हाउस सब अंग्रेजों के नाम पर क्यों? खतम करना चाहिए हमारे यहां तो कई बहुत सारे पार्क अंग्रेजों के नाम पर है एक जिम कारवेट नेशनल पार्क है उत्तर प्रदेश में एक अंग्रेज के नाम पर है क्यों? मर गया वो तो चला गया नाम बदलना चाहिए और ऐसे ही अंग्रेजों की गुलामी की निशानिया हमने अपने जीवन में सहेज सहेज कर रखी है उन में से एक निशानी है एक गाना गाते हैं हम जन गण मन अधिनायक जए ये अंग्रेजों के लिए गाया था हमने ये हमारा गाना थोड़ी है एक अंग्रेज आया था इस देश में उसका नाम था जौर्ज पंचम जौर्ज फिफ्ट 1911 में आया 27 दिसंबर को कलकत्ता में आया तो उस समय उसके स्वागत के लिए गाना लिखा रविंद नाटेगोर वो ये ही गाना है जन गण मन अधिनायक जए भारत भाग्य विदाता मानि भारत का भाग्य विदाता कौन जौर्ज पंचम उसकी जैजैकार कर रहे है जन गण मन अधिनायक जए भारत भाग्य विदाता फिर पंचाब सिंद गुजरात मराथा द्राविड उतकलबंग भारत का जितने भी राज्यों का समू है पंचाब सिंद गुजरात उनकी तरफ से कह रहे हैं तब शुब नामें जागे तुमारा नाम पूरे संसार में हो तब शुब आशिश मांगे तुमारे लिए भगवान से हम दुआएं मांगते हैं जनगण मंगल दायक जए भारत भाग्य विदाता तुमारा मंगल हो तुमारी जए हो क्योंकि तुम हमारे भाग विदाता हो ये गुलामी का गाना है अंग्रेजों के राजा की चाटु कारिता के लिए गाया हुआ गाना है उनकी प्रशंसा के लिए गाया हुआ गाना जौर्ज पंचम को जब ये गाना सुनाया गया, उसके समझ में नहीं आया क्योंकि ना उसको संस्कृत आती थी ना बांगला आती थी तो उसने का इस गाने का भाशांतर करके मुझे अंग्रेजी में सुनाओ तो उसका भाशांतर जब उसको अंग्रेजी में सुनाया वो बहुत खुश हो गया उसने का कि मेरे देश में मेरी कोई इतनी प्रशंसा नहीं करता है भारत में मेरी इतनी प्रशंसा करते है उसने का मेरी बीबी ने कभी मेरी इतनी प्रशंसा नहीं की ये भारतवासी तो उससे भी ज़्यादा कर रहा है फिर उसने पूछा किसने गाना लिखा तो बताये गया रविन्दा टैगोर ने लिखा तो उनका नाम वाम सब ले गया और वो व्यक्ति नोबुल प्राइस देने वाली कमेटी का चेर्मेन था तो रविन्दा टैगोर को इनाम में नोबुल पीस प्राइस उसने दे दिया लिटरेचर का नोबुल प्राइस ऐसे मिला लो रविन्दा टैगोर अंग्रेजों की चाटकारिता की उनकी गुलामी की तो उनोंने इनाम दे दिया और उस इनाम को च्छाती से लगाकर रविन्दना टेगौर रखे रहे महात्मा गांदी ने उनको इतना कहा कि ये वापस कर दो ये गुलामी की निशानी है रविन्दना टेगौर ने कभी वापस नहीं किया उस समय भी नहीं किया जब अंग्रेजों ने जलियां वाला बाग हत्या कांड कर दिया ना उन्नीस सा उन्नीस में सारे हिंदुस्तानियों ने राय बहादुर की पद्विय वापस कर दी अंग्रेजों को रविन्दना टेगौर ने ये इनाम वापस नहीं किया वो रखा हुआ है अभी भी लेकिन भला हुआ कुछ चोर उसको चुरा ले गए अब वो मिल नहीं रहा है मुझे तो बड़ी खुशी है अच्छा हुआ वो गुलामी का चिन्न तो गया भारत का गाना बन गया राष्टगान और ये कैसे बना वो भी बात बताना चाहता हूँ 1946 में भारत का ये तै हो गया कि अंग्रेज छोड़ देंगे तो भारत का सम्मिधान बनाना कानून बनाना उसके लिए कमेटी बनाई गए उसमें 319 लोग थे उसमें पंडी जवाला नेरू, सरदार बल्लब, भाई, पटेल, चित्रण जंदास ऐसे 319 नेता थे उनमें बहस हुई कि भारत का राष्ट्रिय पक्षी क्या होना चाहिए तो उन्होंने बना लिया मोर भारत का राष्ट्रिय पशु क्या होना चाहिए तो उन्होंने तै कर लिया शेर भारत का राष्ट्रिय जंडा क्या होना चाहिए तो ये तिरंगा जंडा बना लिया ऐसे एक एक चीज वो तै करते गए एक दिन बहस होई कि भारत का राष्टगान क्या होना चाहिए राष्ट्रिय पक्षी हो गया राष्ट्रिय पशु हो गया राष्ट्रिय जंडा हो गया तो राष्ट्रगान तो कुछ होना चाहिए तो 319 में से 318 लोगों ने कहा बंदे मातरम होना चाहिए क्यों होना चाहिए क्योंकि बंदे मातरम जन्गनमन से बहुत पहले का लिखा हुआ है जन्गणमन लिखा गया 1911 में बंदे मातरम 1875 में लिखा बंदे मातरम सुन तो क्रांतिकारियों ने एक संकल्प लिया था कि किसी को भी फांसी होगी पहले बंदे मातरम बोलेंगे फिर फांसी पर चड़ेंगे तो 7,32,780 क्रांतिकारी बंदे मातरम बोलकर फांसी पर चड़े इसका माने क्रांतिकारियों का गाना है बंदे मातरम लोगों का गाना है बंदे मातरम तो 318 लोगों ने तै किया 1949 में कि बंदे मातरम होना चाहिए राश्टगान पंडित नेहरु ने इसका विरोध किया वो अकेले आदमी थे जिन्होंने विरोध किया और विरोध का कारण क्या था पंडित नेहरु ने कहा कि ये वंदे मातरम जो गाना है ये विदेशी औरकेस्ट्रा की धुन पर बज़ता नहीं है इसलिए इसको नहीं होना चाहिए और जनगनमन विदेशी औरकेस्ट्रा की धुन पे बहुत अच्छा बचता है इसलिए इसको राष्ट्रगान होना चाहिए तो लोगों ने नहरू जी का बहुत विरोध किया नहरू जी ने धमकी दे दी कि अगर ये वंदे मातरम गाना हुआ तो मैं इस्तीफा दे दूंगा तो कॉंगरेस पूरी घवरा गई उस जमाने में कॉंगरेस माने नहरू नहरू माने कॉंगरेस तो कॉंगरेस ही सब डर गए नहरू जी के साश्टांग दंडवत प्रणाम कर गए कि आप पार्टी मत छोड़ो हम ये गाना छोड़ो देते तो ऐसे करके जनगणमन राष्टगान बन गया और पचास साल बाद तक संसद में जनगणमन ही गाया जाता रहा फिर संसद में एक बहुत बड़ा अधिवेशन हुआ 1997 में हमारी आजादी के पचास साल का स्वन महोत सब उसमें संसद में बहस होई कि हम बन्दे मातरम को अगर संसद में नहीं गा सकते तो ये सारा पाखंड करने का कोई मतलब नहीं है क्रांतिकारियों के फोटो संसद में लगाने का कोई मतलब नहीं है उनकी शहादत का कोई मतलब ने तब संसद ने सुईकार किया कि गलती हुई है बंदे मातरम गाया जाना चाहिए तो अब संसद में बंदे मातरम गाया जाता है लेकिन जनगणमन भी गाल लेते हैं तो संसद ने अभी सुईकार किया बाद में सुप्रीम कोट में इस पर एक मुकदमा हुआ और उस मुकदमे में सुप्रीम कोट ने ये फैसला किया कि जन गणमन भारत का राष्ट्रगान नहीं है इसलिए कोई व्यक्ति इसे नहीं गाता है तो उसको दंड नहीं दिया जा सकता ये उसकी इक्षा है ये उसकी अपनी व्यक्तिगत चोईस है सुप्रीम कोट ने भी मान लिया अब सुप्रीम कोट ने मान लिया तो मैं कहता हूँ आप भी मान लो जब सुप्रीम कोट कह रहा है तो आप भी मान लो इसको आप भी बंदे मातरम ही गाया करो क्योंकि भगत सिंग ने वही गाया था चंदरशेकर ने वही गाया था आश्वाक उल्ला ने वही गाया था अब ये कुछ लोग कहते हैं कि मुसल्मान बंदे मातरम का विरोध करते हैं कैसे कर सकते हैं आश्वाक उल्ला को फासी लगेगी तो बंदे मात्रम ही गाया था उन्होंने और आश्वाक उल्ला मुसल्मान थे पाँच वक्त की नमाज पढ़ते थे वो खुद बंदे मात्रम गाते थे अजीम उल्ला करके एक मुसल्मान थे वो बंदे मात्रम गाया करते थे मुसल्मान बंदे मात्रम नहीं गा सकते ये तर्क देते हैं लेकिन मुसल्मान दो शब्द इस्तेमाल करते हैं मादरे वतन उसका मतलबी है बंदे मात्रम मादरे वतन माने माँ भारती को बंदना तो बंदे मातरम कहलो वो भी माँ भारती की बंदना है उर्दू में मादरे वतन है संस्कृत में बंदे मातरम है फरक क्या है इसमें मैं तो मुसल्मन भाईयों से कहता हूँ कि मादरे वतन अपने शब्द कोश में से निकाल दो फिर तो समझ में आएगा जब वो है और उसका इस्तेमाल हो रहा है तो वंदे मातरम का भी हो सकता है इसलिए ये गुलामी की निशानियों को एक एक करके हमें हटाना ही चाहिए अपने देश में से अपने जीवन में से हम सब इन गुलामी की निशानियों को अपने देश में से हटाएं इसके लिए ये भारत स्वाविमान अभ्यान हमने शुरू किया है और इस अभ्यान के तहट सारे देश में हम लोग एक प्रयास कर रहे हैं आप से भी मेरी एक विंती है वो ये कि हमारे भारत स्वाभिमान अभियान में आप सब लोगों का हमें सहयोग चाहिए ये सब काम हम करना चाहते हैं आपके सहयोग से आप बोलेंगे क्या सहयोग करें आप हमारे भारत स्वाभिमान के सदस्य बनिये मेंबर बनी और जादा से जादा हमें मेंबर बनाने है पांच करोड लोगों को हम देश में इसका सदस्य बनाना चाहते हैं और जिस दिन हमारे पास ये पांच करोड सदस्य होंगे उस दिन हर काम हम इस देश में नेताओं से करवा लेंगे जिसके लिए वो चुन कर जाते हैं भारत के नेताओं की कुल संख्या चार करोड है हम जिस दिन पांच करोड हो जाएंगे वो हमारी हर बात मानेंगे क्योंकि बहुमत का राज इस देश में चलता है और बहुमत हम इस देश में हमारा लाना चाहते है तो आप इस में जुड़ें मेंबर बने मेंबर बनने के लिए क्या है एक फॉर्म है वो आप भरके दे दो साधारन मेंबर बनने के लिए 51 रुपए का शुल्क है और विशेश मेंबर बनने के लिए 1100 रुपए का शुल्क है आपकी जैसी शक्ती है जैसी छमता है वैसे मेंबर बनो जो 1100 के मेंबर बनेंगे उनको हरिदवार बुलाया जाएगा और उनकी ट्रेनिंग स्वामी रामदेव जी करेंगे जो 51 रुपई के मेंबर बनेंगे उनकी ट्रेनिंग यहीं व्याबरा में होगी हरिदवार से किसी को यहां लाया जाएगा तो आप सब को प्रसिक्षन देकर हम इस अभियान में जोडेंगे और गाउं गाउं गली गली इस अभियान की ताकत को बढ़ा कर शहीदों के सपने जो अधूरे हैं उनको पूरा करने का प्रयास हम करें तो आप हमारे अभियान के सदस्य बने ये मेरी आपसे अपेक्षा है और दूसरी अपेक्षा है कि हम भारत देश को स्वदेशी स्वावलंबी स्वयंपूर्ण देश बनाना चाहते हैं कारण क्या है भारत को लूटने के लिए पहले एक विदेशी कमपनी आई थी अब भारत को लूटने के लिए पाँच हजार विदेशी कमपनी आ गई पेपसी कोला, कोका कोला कॉल गेट, पामुले, प्रॉक्टर औंगेंबुल रेकेट औंड कोलमेन, हिंदुस्तान लीवर ऐसी पाँच हजार कमपनिया है हर साल दो लाक बत्ती सदार करोड रुपए लूट कर ले जा रहे हैं इन कमपनियों का सामान हम घरों में खरीद रहे हैं उप्योग कर रहे हैं तो हमारी आपसे विनंती है कि आप इन विदेशी कमपनियों का माल खरीदना बन कर दो यह मत खरीद उसके इस्तान पर जो स्वदेशी सामान है वो आप खरीदो और वो स्वदेशी सामान खरीदकर देश का दो लाक बत्ती सदार करोड रुपए आप बचाओ और देश को स्वावलंबी और स्वदेशी बनाओ आप पूछोगे पता कैसे चलेगा विदेशी सामान जो नहीं खरीदना है वो किया है और स्वदेशी सामान जो खरीदना है वो क्या है उसके लिए एक सूची बनाई है परंपूजिनिय महराजी की एक पुस्तक है उसका नाम है जीवन दर्शन उस पुस्तक के पीछे के पन्ने पर ये आप ज़रा दिखा दो सबको ये जीवन दर्शन पुस्तक है स्वामी जी ने लिखी है मात्र 11 रुपई की मूल लिखी है इसके पीछे के पेज पर स्वदेशी विदेशी वस्तूओं की सूची छपी है पेज नंबर 115 एक तरफ लिखा है विदेशी वस्तूओं कौन सी दूसरी तरफ लिखा है स्वदेशी वस्तूओं कौन सी ये पुस्तक आप घर में रखो जब भी बाजार जाओ तो इसको पढ़कर जाओ और जो स्वदेशी वस्तूओं है वही खरीद कर लाओ ताकि देश का 2,32,000 करोड रुपए बच सके विदेशी कभी भी मत खरीद करना महात्मा गांदी ने स्वदेशी आंदोलन किया था लोकमा नितिलक ने स्वदेशी आंदोलन किया था और उस आंदोलन की ताकत से एक विदेशी कमपनी को हमने भगा दिया था अब फिर स्वदेशी आंदोलन करेंगे तो पांच हजार कमपनियों को हम भगा सकेंगे और देश की आजादी बचा सकेंगे तो व्यक्तिकत जीवन में स्वदेशी वस्तूओं का उपयोग करें स्वदेशी भाशा का उपयोग करें स्वदेशी भूशा का उपयोग करें स्वदेशी भोजन का उपयोग करें स्वदेशी ओशदी उपयोग करें सब कुछ स्वदेशी हो और सार्विनिक जीवन में व्यवस्था परिवर्तन के काम में हम सहयोग करें यही दो अपेक्षाएं हैं स्वाविमान की आप से उम्मीद है कि आप इन अपेक्षाओं को पूरा करेंगे और इस अभयान को सफल और सार्थक बनाएंगे मैंने जो बातें आपको कहीं हैं ये सारी बातें करीब सत्तर घंटे मैं कह सकता हूँ इतना शोद मैंने किया है कि इस विशेपर सत्तर घंटे ब्याख्यान में दे सकता हूँ लेकिन मेरी समस्या ये है कि मैं सत्तर घंटे रुक नहीं सकता आप सुन नहीं सकते तो मैंने क्या किया है सत्तर घंटे की सीडी बनाए है मेरे भाशन की MP3 है वो CD इधर बडोस में बाजू में मेरा कारी करता है उसका नाम है सचिन उसके पास है आप वो CD ले सकते हैं और उसकी 2-4 कौपी लेके हजारों कौपी उसकी बना सकते हैं कम्प्यूटर से आप उसकी हजारों कौपी बनाएए और व्यावरा के एक एक घर में बाटिये मैं कभी भी आप से मुकदमा लड़ने नहीं आऊंगा क्योंकि CD पर मेरा कौपी राइट नहीं है सब को कौपी करने का मेरी तरफ से राइट है मैं मानता हूँ कि ग्यान पर किसी का अधिकार नहीं होता मैंने कहीं से ग्यान लिया आपको दिया आपने मुझसे लिया किसी और को दिया ग्यान बाटने से बढ़ता है इसलिए भारत ग्यान बाटने वालों का देश है इसलिए कौपी राइट मेरा CD पर नहीं है आप थोड़ी दो चार दस CD खरीद लो हजारों कौपी बना बना के गली गली गाओं गाओं घरगर बाट दो मुझे बहुत खुशी होगी बहुत प्रसन्निता होगी और ये CD सब लोग सुनेंगे तो उनको सारा विचार अच्छे से समझ में आएगा और इस भारत स्वाविमान के साथ जुड़ेंगे तो बहुत जल्दी इस देश का वो काम पूरा हो जाएगा जो 1947 में होना चाहिए था जिसको पूरा होने के लिए 62 साल हमें इंतजार करना पड़ा अब और इंतजार हम नहीं करेंगे और इस काम को पूरा करके ही अपने अभयान को सफल और सार्थक करेंगे ये बात कहकर मैं आभार व्यक्त करता हूँ धन्यवाद देता हूँ मुझे किसी ने एक परची दी है कि देशी खाद बनाने की विधी बताएं हम लोग खेत में अगर खेती करें तो यूरिया ना डालें बिएपी ना डालें उसकी जगे गोबर की खाद डालें वो बहुत आसान है एक एकड खेत के लिए पंद्र किलो गोबर ले ले पंद्र लीटर गोमूत्र ले ले एक किलो गुड ले ले एक किलो दाल का आटा ले ले और एक किलो पीपल के पेड़ के नीचे की मिट्टी या बर्गत के पेड़ के नीचे की मिट्टी पंद्र किलो गोवर, पंद्र लीटर मूत्र, एक किलो गुड, एक किलो दाल काटा, एक किलो मिट्टी ये सब मिलाके ड्रम में रखें पंद्रे दिन तक दाल कोई भी अरेर की दाल, मुंग की दाल, उड़त की दाल, चने की दाल, कोई भी दाल पंद्रे किलो गोबर, पंद्रे लीटर मूत्र, एक किलो गुड, एक किलो दाल का आटा, एक किलो मिट्टी ये सम मिलाकर एक ड्रम में डाल दे और उस ड्रम को 15 दिन तक छाओं में रखें सूरज की धूप में न रखें छाओं में 15 दिन बाद खाद तयार हो जाती है फिर उसमें 200 लीटर पानी मिलाएं और पानी मिलाकर जो गोल तयार हुआ उसको खेत की मिट्टी पे छड़क दें अगर खेत खाली है तो सीधे छिड़क में खेत में फसल खड़ी हो तो पानी के साथ उसको डालने है जब पानी लगाते हैं फसल में उसी के साथ ये मिला दे ये खाद जब मिट्टी में चली जाती है जबर जस्त उत्पादन आता है मैंने पिछले 15 साल में 50,000 किसानों को ये बात बताई और जो जो किसान ने ये खाद बना कर खेत में डाली है उनको बहुत उत्पादन मिल रहा है पहले जो किसान यूरिया डालते थे तो एक एकड में 30 टन गन्ना होता था अब एक एकड में 90 टन गन्ना होता है ये खाद डालने से जिन खेतों में यूरिया डालने से एक एकड में 12 कुंटल गेहूं होता था अब ये गोवर की खाद डालने से एकड में 16-17 कुंटल गेहूं होता है जिन खेतों में 2,5 कुंटल कपास होती थी अब साथ कुंटल का पास होती है मने उत्पादन बढ़ता है और इस खाद को हर 21 दिन पर खेत में डालना चाहिए आज डाला तो 21 दिन बाद फिर 21 दिन बाद ऐसे करके साल भर डालते रहें मिट्टी बहुत तंदुरुस्त हो जाती है बहुत अच्छी हो जाती है और उत्पादन भरपूर मिलता है ये मुफत का खाद है इसमें कोई पैसा नहीं लगता और इस खाद को डालने के बाद यूरिया डालने की कोई जरूरत नहीं दूसरा कभी खेत में कीड़े लग जाए तो कीड़े को मारने की दवा बनाए गाय का मूत्र ले लें 20 लीटर नीम के पत्ते 2,5 किलो आकडा के पत्ते 2,5 किलो फिर बेशरम के पत्ते 2,5 किलो सीता फल के पत्ते 2,5 किलो तंबाकू का पत्ता 1 किलो ये सब पत्तों को पीस के मूत्र में डालने उसको उबाले उबालकर उसको ठंडा करें और उसमें 200 लीटर पानी मिला दें तो एक एकड़ फसल पर कितने भी कीड़े आए हैं आप इसको एक बार इस्प्रे कर देंगे 48 गंटे में सारे कीड़े मर जाते हैं तो मुफत का कीट नाशक है मुफत का खाद है ये आप बनाएं अपने खेत में डालें उत्पादन बढ़ाएं समरुद्धी बढ़ाएं संपत्ती बढ़ाएं और जो जहर वाला खाना आप खा रहे हैं यूरिया डियेपी डालकर वो जहर मुक्त खाना खाएं गोबर और गोमूत्र खेतों में डालकर तो ये बोलकर आपका आभार बहुत बहुत धन्यवाद